अब हम सिग्नल्स को ढूंटा है। जब वो मिल जाएंगे तो हमें नद्दी की लोकेशन का पता चाल जाएंगे। जाएंगे। मैं उन लोगों की तराज में हमूँ एक के बास कोने को कुछ नहीं मुझाल बिचा चाहिए क्योंकि मैं भी पुलीस वाना इंदार कर दिया मेरे बास एक रहन है उसे कोई नहीं रोक सकता मेरे से जंग हाद में दिया मेरे मेरे झाया है पुली एिया लूप तर्ड़ के विए को तर्ड़ के विए कलेक्टिबली 24 ओफसर शेहीद हुए हैं अब हम सिग्नल्स को ढूण रहे हैं जब वो मिल जाएंगे तो हमें अज़्दी की लोकेशन का पता चाज़ जाएं कलेक्टिबली 24 ओफसर शेहीद हुए हैं तुमने जो किया है पता है किसके साथ किया है तुम सभी का स्वागत है इस ओपरेशन ब्लैक में आगर तुम हो खोड़ लग गया मैं उन लोगों की तलाज में हूँ इके बास खोनी को कुछ नहीं वो जाल बिचा चोगे है पुलीसों वाना इंतजार कर रही है मिले पास एक लैन है पाच सो पचास परसंट का उच्छाल जवान की कमाई में नैशनल सिनेमा डे पर 13 अक्टूबर को देश भर में नैशनल सिनेमा डे मनाया गया मल्टीप्लेक्स असोसियेशन आफ इंडिया ने बताया कि इस दिन देश भर के तमाम मल्टीप्लेक्स में कुल साथ लाक से ज़्यादा लोग सिनेमा देखने पहुंचे जो की 2023 का दूसरा सबसे ज़्यादा फुटफॉल वाला दिन है इस इवेंट में कुल 4000 सिनेमा गरों में ने हिस्सा लिया नैशनल सिनेमा डे के दिन इंडिया के तकरीबन सभी सिनेमा गरों में हर फिल्म की टिकेट 99 रुपे में भी की इसका फायदा शारुखान की जवान से लेकर अक्षे कुमार की मिशन रानी गंज और फुक्रे 3 जैसी फिल्मों को मिला टिक्ते सस्ती होने के बावजूद इन तीनों फिल्मों ने मिलकर 13 अक्टूबर को 15 करोड रुपे से ज्यादा की कमाई की जवान की कमाई छटे हफ़ते में गिर गई थी शारुखान स्टार ये फिल्म इस हफ़ते लगातार 70 से 80 लाक रुपे प्रती दिन के देर से कमाई कर रही थी लेकिन शुकरवार को जवान की कमाई में 550 परसेंट की उच्छाल दर्ज करवाई गई रिलीस के 37 दिन जवान ने 5 करोड रुपे का नेट कलेक्शन किया है इससे फिल्म का इंडियन कलेक्शन पहुँच गया है 632.5 करोड रुपे वहीं एटली डाइरेक्टेड ये फिल्म दुनिया भर से 1125 करोड रुपे का कलेक्शन कर चुकी है जो कि शारु खान की पिछली फिल्म पठान से 75 करोड रुपे ज्यादा है नैशनल सिनेमा डे का फाइदा अक्षे कुमार की इमिशन रानी गंज को भी पहुँचा ये फिल्म टिकेट खिलकी पर काफी खराब खुली थी 2.85 करोड रुपे की ओपनिंग पाई थी मगर 13 अक्टूबर को इस फिल्म ने भी 300% का जंप मारा रिलीज के दूसरे शुकरवार को अक्षे की इस फिल्म ने भी 5 करोड रुपे की कमाई की इससे पहली फिल्म का टोटल कलेक्शन पहुच गया 23.50 करोड रुपे असल घटनाओ से प्रेरित इस फिल्म में अक्षे कुमार के साथ परीनीती चोपडा, कुमुदमिश्रा, रवी किशन, जमील खान, वरुन बडोला और दिबेंदू भटाचारे जैसे अक्टर्स ने काम किया था विशन रानी गंज को टीनू सुरेश देसाई ने डाइरेक्ट किया था 13 अक्टूबर को सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्म रही फुकरे 3 नैशनल सिनेमा डे के दिन इस फिल्म की कमाई में 400% की बड़ातरी नोट की गई इस फिल्म ने रिलीस के 16 दिन 5.25 करोड रुपे का निट कलेक्शन किया इससे फिल्म की कुल कमाई पहुँच गई 86.50 करोड रुपे इसके बाद से उमीद लगाई जा रही है कि फुकरे 3 का लाइफ टाइम कलेक्शन 100 करोड रुपे के पार जा सकता है फुकरे 3 से पुलकित समराथ, रिच्चा चड़ा, वरुन शर्मा, मंजोट सिंग और पंकच त्रिपाठी जैसे आक्टर्स ने काम किया है इस फिल्म को मृगदीप सिंग लामबा ने डायरेक्ट किया है तो दोस्तों आपके क्या विचार है इन उच्छाल में प्राटेजी नहीं और ना ही 700 करोड रुपे का बजट और ना ही फिल्म 3D में देखने की रिक्वेस्ट पर फिर भी अभी से ओडियंस ने जवान को तो सर पड़ ले लिया है अब उनकी तारीफ तो सही है पर 700 करोड का बजट इस बात को अगर हम थोड़ा सा हाइलाइट करें ना तो हमें याद आएगी फिल्म आदी पुरुष जिसका बजट भी 700 करोड रुपे था और VFX पर तो एक्स्ट्रा पैसे बाहाई गये थे तो उसी को ताना मारते हुए र गंजा लुक दिखाया है उसे देखने के बाद फैन्स क्रीजी हो रहे हैं और उपर से उनके माथे पर उन्होंने टाटू भी मनवाया है अब देखा जाए तो शारुक का ये हैरस्टाइल मशूर हो चुका है और लगता है कि अब सालोन में भी भी लगने वाली है अरे सालो खल गजनी के साथ देखा जाये तो यह जो खांस है ना उनकी फिल्मो के साथ साथ उनका हेर स्टाइल बीना काफी फैमस हो जाता है अब आमिर खांका घजनी कर तो फेमस हुआ ही था तो वही अबान खांकर तेरे नाम वाला हैरस्टाइल भी पीजे नहीं था जिसे देखो वो तेरे नाम हेर स्टाइल करके सलमान को कॉपी करने की कोशिश कर रहा था। ऐसी हालत में शारुक खान पीछे कैसे रह सकते थे भला। जरूर ये स्टाइल फॉलो किया जाएगा और जो लोग गंजे हैं ना उन्हें तो मज़ा आ रहा होगा ये कहते वे कि देखो शारुक भाई ने हमारा हेर स्टाइल कॉपी किया है। मतलब अपने गंजेपन को जुपाने के लिए अच्छा नुसका अपनाया जाएगा। फिल्म एक्सपर्ट जिम्मी और केनी का कहना है कि शारुक खान ने प्रिवियो में बहुत सर्प्राइज़स को रिवील कर दिया है जो नहीं करना चाहिए था। मसाला से भरपूर है ये फिल्म फिर भी हर एक मसाले को पहले ही रिवील करने की जरुवत नहीं थी। पर फिर भी शारुक खान अपना कमाल दिखाने में काम्मयाब हो चुके हैं इतना ही नहीं बलकि शारुक खान की कंजे लुख को देख कर भी उन्होंने तारीप की और फिल्म पहरे दिन अच्छी खासी कमाई करेगी ऐसा भी उनका कहना है। पर उनका ये कहना है कि VFX थोड़े जादा है मतलब इतने VFX की जरुवत नहीं थी फिर भी जब तक वो फिल्म पूरी नहीं देखते तब तक कुछ भी कहा नहीं जा सकता उनकी इन बातों पर कमेंट करते वे फैंस ने ये कहा है कि ये एक्सपर्ट्स शारुक खान को पसंद नहीं करते हैं पर फिर भी उन्होंने अगर तारीफ की है तो इसका मतलब फिल्म जरूर ब्लॉक बस्टर साबित होगी फिल्हाल दोस्तों आप हमें ये पतारीए कि आप इस फिल्म के लिए कितने एक्साइड हैं में लीड रोल ने भाते हुए आप्रस नैंतारा नजर आ रही है वह फुल-on अक्षिन मोड में पर नैंतारा की जगा पहली यह ओफ़र समान्ता को दिया गया था जो कि अन्होंने अपने पॉर्सनल रीजन्स के कारण रिजेक्ट कर दिया वह भी साल 2019 में वैसे समान्ता उस व तो दोस्तों कुछ और सही फिलाव तुने अंतारा सबकी आखू का तारा बन चुकी है देखते हैं आखिरी तारा खिता चमकता है जवान के रिलीज के बाद में अब जवान फिल्म के डिरेक्टर आइटली कुमान ने उन्हीं साल की उम्र में ही अपने करियर की शुर्वात बतले दोस्तों सल्मान की 2015 में रिलीज हुई फिल्म बजरंगी भायजान को देखने के बाद आतली ने बजरंगी भायजान के स्टोरी राइटर के भी विजेंदर प्रसाद यानि एससराचा मौली के पिता के साथ काम करने के खुवाइश जुताई और उन्होंने भी एटल बॉलिवुड के साथ साथ बॉलिवुड में क्या वह अपनी मजबूत स्टोरी लाइन से सब को इंप्रेस कर पाती है या नहीं अब डिरिक्टर आटली कुवान के करियर में अगर उनके लिए कोई लगी चाम साबित हो पाया है तो हो है साउथ सूपस्टार विजय थलापत तो इसके आगे अटली उनने कैसे कास्ट कर पाएंगे क्योंकि विजय हर बार उनके लिए लगी साबित हो चुके है और इतना ही न यहीं बलकि तलापती 68 फंद को भी अटली डिरेक्ट करेंगे ऐसा कहा जा रहा था जो शायर दोस्तों तलापती के आगर फिल्म हो सकती है पर दोस्तों से कोई और ही डिरेक्टर डिरेक्ट कर रहा है तो अगर एटली को विजय की जरुत पड़ेगी तो उनके कैसे बुलाएंगे ए दोस्तों यह तो नहीं पता पर देखते हैं कि जवान में विजय को नोने किस तरह से रिप्रेजन किया है आप कैस के उपर के गहन कॉन होगा पुष्पा का सबसे बड़ा दुश्मन कैसे होगी कहानी के शुरुआत धुष्ट फ्रेंड ट्विस्ट अगर पुष्पा हुवे देखिये तो आपको पता होगा कि पुष्पा का राइट हैंट उसका बेस्ट फ्रेंड होता है बहुत ज्यादा चांसिस है कि प अब उंगली मजाग में तो नहीं कची होगी, ये दोस्त कोई सीक्रेट एजेंट हो सकता है, जिसका काम पुषपा को और सही मौका मिलते ही खट्म कर देना हो सकता है, इसके कहने पर ये तो मुझे नहीं पता, अब यहीं से निकलता है दूसरा पॉइंट जो है पुषपा की क पुषपा मुवी का क्लाइमेक्स बहुत ही जोरदार होगा, बॉलवट मुवी की तरहां फीका नहीं होगा, चांसे है कि अलू और जोन अंडर वर्ल्ड ऑपरेशन में ड्यूटी कर रहे हो, और उनका टागेट है स्मगलिंग गांग को जर से उखार तेंकना, वो कैसे होग धीरे धीरे सारे स्मगलर खत्म हो जाएंगे, इसलिए भी हो सकता है कि अगर आपने मुवी देखी होगी तो आपको पता होगा पुषपा इन से अचानक मिलता है, पुषपा का स्मगलर से कोई पास्ट कनेक्शन नहीं है, और स्मगलिंग का माल एक शहर से तूसरे शहर जानना है, ये एक पुलिस वाले से वहतर कौन जानता होगा, यानि पुषपा का कोई तो राज है, देखना ये है कि दाल में कुछ तो काला है, या दाल पूरी की पूरी काली है कनेक्शन में जबान फिल्म की शुरुआत में पुश्पा की कहानी रिवर्स में सुनाई जाती है इसकी शुरुआत में ही क्लाइमेक्स है जसने मुवी देखियोगी उसे ये डालॉग बता होगा एक गिटार जो जपान में मिलता है और सक्वाद मेहंगा है और लाल चुनर की लकडी से बनाया जाता है इस लकडी को इंडिया से बाहर जाने का काम अपने पुश्पा राज करती है यानि मुश्पाराज की कहानी सेकिंड पार्ट में नाशनल नहीं, इंटरनाशनल जाने वाली है तो दोस्तों इस पर आपके क्या प्रिव्यू का मतलब, क्यों किया इसका इस्तिमाल, क्या पठाम से जदा हो सकती है कमाई हेलो फ्रेंज मैं शूती और आप देख रहे हैं आपका अपना बैतरीन चैनल बॉलिंग ग्रेंड स्टूडियो जवान का ट्रेडर आते ही चारो तरफ कोहराम मच किया है किसी के दिल में और किसी के दिमाग में दिल वाली बात S.R.K. पर छोड़ते हैं हम करते हैं दिमाग वाली बात और पैसे वाली बात जवान के हाय पठान की सूपर हिट होने के बात से ही बने हुई थी कहा जा रहा था कि जवान को एक अना गंदा उख में पेश किया जाएगा और हुआ भी बहुत तरे लुक्स की सार की ट्रीडर लाए और खुचली छोड़ गये लोगों के दिमांग में कि भाई आखिर ये इंसान करना क्या चाता है ट्रीडर भी दिखा गया और कहानी भी पता नहीं चलने दी जिससे आदगों की तो वैसी ही जल गई ये भी मार्केटिंग स्टाटिजी ही है जिससे जवान की चार लोगों के बीच बाते होती रहे इसके साथ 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 की डारेक्टर एटली बिलकुल जैसा ही मसाला लेकर आए है जो साथ की एक्शन फिल्मों में देखने को मिलता है चारुकान के फैंस इस प्रिव्यू को देखकर कत्ते ही निराश नहीं हुए चमकर फैंस के रियक्शन आ रहे है जवान रह चिलीज एंटिटेन्वेंट द्वारा बनाई गई है जिससे एटली ने डिरेक्ट किया है बौरी खान इसकी प्रोड्यूसर है और गौर वर्मा को प्रोड्यूसर है जवान फिल्म के लिए मेकर्स अलग तरफ की मार्केटिंग स्टाटिजी अपना रहे है वो इस फिल्म को कुछ ऐसे प्रमोट करना चाते हैं जो शायद पहले ना हुआ हो इसलिए ही जवान ट्रेनर के लिए प्रिव्यू शब्द इस्तिमाल किया गया जिसका मतलब होता है एक विज्यापन जिसमें एक मोशन पिच्चर के छोटे सीन शामिल हो जो आने अने भविश में प्रदर्शित होंगे हलाकि इसका अर्थ भी ट्रेनर ही होता है मेकर सीधे ट्रेनर शब्द ही यूज कर सकते थे लेकिन सिफ क्यूरोसिटी जगाने के लिए प्रिव्यू शब्द इस्तमाल हुआ ऐसा कहा जा रहा है कि 10 जुलाई को आए ट्रेनर के बाद फिल्म के कुछ गाने रिलीस किये जाएंगे फिर अगस्त में एक फाइनल ट्रेलर आएगा इसके बाद सीधे 7 सितमवर को फिचर आएगी जवान का बयानक बन बना हुआ है पठान के बाद ये इस सार की सबसे बड़ी फिल्म हो सकती है अगर फिल्म का कंटेन्ट अच्छा होता है तो इसकी पठान से भी जादा पैसे कमाने के पूरे आसार है इसे एटली डारेक्ट कर रहे है तावल फिल्मों के सबस्ता मीकर्स में उनकी गिंती होती है आज तक उनकी डारेक्ट की गई कोई भी फिल्म प्राउप नहीं होई है और ये पिच्चर कुल कमाई पर असर डालेगा इसे के साथ ट्रेलर में ट्रेन लूटने वाला तगड़ा एक्शन सीक्विंस की जालक दिखाए गई है जहां ऐसार के को बैग उठाते हुए ट्रीन के अंदर जाते हुए दिखाया गया है इसकी जलक भी ट्रेलर में मिल गई है कई जगा ऐसा भी कहा जा रहा था कि फिल्म की पूरी कहानी ही ट्रेन रॉबरी के इर्द गिर्द गुमेगी ऐसा संभव भी है क्योंकि ट्रेलर में ट्रेन को काफी तवच्चो दी गई है ट्रेन वाला सीन मूबई मेट्रो का हो सकता है क्योंकि जब शारुप मेट्रो में घुस रहे होते हैं तो ट्रेन पर घाट को पर लिखा मिलता है ऐसा भी कहा गया था कि फिल्म में शारुप का डबल रूल होने वाला है जिसमें वो अलग अलग विनुफ को क्यारी करेंगे जवान में शारुप के साथ विजय सेतुपती नैंतारा, सान्द्या मलोत्रा, सुनीर ग्रोवर और योगी बावू काम कर रहे हैं टीपिका पादुकोड और संजेदत केस्ट रूल में नजर आएंगे आप को बता दे कि ये ट्रेलर ना बिल्कुल बस क्रियेट कर रहा है लेकिन हम जानमाल चाहेंगे कि आप की क्या राय है इस ट्रेलर को ले करके अपीना आए हुए बताईए फड़ फड़ से कॉमेंट सेक्शन में और जाते जाते इस वारे विजय करिएगा हमारी चैनल बॉलीग्राफ स्टूडियोज को जसे चर्चा में हैं लंबे समय से दर्शक बड़े पर अक्टर की वापसी का इंतजार कर रहे हैं अक्टर बेशे की चार साल से किसी फिल्म में नज़र नहीं आए लेकिन बीते दिनों में शारू खान ने बैक टू बैक फिल्मों का एलान करके अपने सारे फैंस को खुश कर दिया उनको स्क्रीन पर वापसी करते देखना उनके फैंस के लिए किसे ट्रीट से कम नहीं अपकमिंग फिल्मों की बात करें तो उन फिल्मों में से एक जवान फिल्म भी है ये फिल्म अपनी एनाउंस्मेंट के साथ ही चर्चाओं में बनी हुई है पर ऐसे इसलिए क्योंकि जवान के साथ ही खतरनाक लुक सामने आया शारू खान का और उस खतरनाक लुक के साथ ही ये भी अपडेट सामने आया कि इस फिल्म में लेडी सुपरस्टार नए अंतारा नज़र आने वाली है एक और बात, पहले ही इस बात का खुलासा हो चुका है कि शारू खान के इस फिल्म का सीधा कनेक्शन टॉलिवूट से है इस बात का खुलासा होते ही दर्शोकों के बीच फिल्म के लिए एकसाइटमेंट काफी बढ़ गया ऐसे में अब इस फिल्म को लेकर एक और बड़ी अपडेट सामने आई है जिसे सुनने के बाद किसी को भी जटका लगेगा और हर कोई जूमने पर मजबूर हो जाएगा वैसे तो हर तरफ चर्चा थी कि तमिल डारेक्टर अटली के डारेक्शन में बन रही इस फिल्म में शारू खान के साथ दीपी का पादुकोर नए अंतारा सान्या मलोतराय राना दगुपती और लीड रोल प्ले करते नजर आने वाले हैं लेकिन अपकी रिपोर्ड में दावा किया जा रहा है कि राना दगुपती की जगह इस फिल्म में विजय सेतुपती ने ली है जी यहां सामने आती रिपोर्ट्स में बताया जारा कि जवान के मेकस ने शुरुआत में बाहु बली फेम एक्टर राना दगुबाती से संपर किया लेकिन डेट्स ना होने के कारण वो इस फिल्म का हिसान नहीं बन पाए राना दगोपती तो बाहर हो चुके हैं लेकिन उनकी जगा एंट्री ली है विजय सेतुपती ने देखा जा दोस्तों तो इस फिल्म में बॉलिवुड और साउथ के एक्टर्स के एक साथ होने की वज़़ से फिल्म को लेकर काफी बस बना हुआ है ऐसे में इस फिल्म में विलन के रूप में विजय सेतुपती की एंट्री ने फिल्म के लिए सभी को और excited कर दिया है बता दे कि विजय सेतुपती को आखरी बार कमल हसन की फिल्म विकरम में देखा गया इसके साथ ही टॉलिवुड में ऐसी खबरे भी सामने आरी कि एक्टर अलू और जुनके फिल्म पुश्पादी रूल में भी वो विलन के करेक्टर में नजर आ सकते हैं शारू खान ने स्टार्टर को लेकर ये भी कहा जारा है कि फिल्म में साथ के सूपर स्टार थालपती विजय भी कैमियो रोल करते नजर आएंगे जवान के अलावा भी इन दिनों शारू खान कई फिल्मों में बिजी हैं ये प्रोडक्शन आउस खुद शारू खान का है ये फिल्म पैन इंडिया लेवल पर रिलीज होने वाली है फिल्म के प्रोड्यूसर है गौरई खान वैले ये फिल्म बहुत ही माइंड ब्लूइंग होने वाली है 30 साल के करियर में ये शारू खान की पहली फिल्म होगी जो पैन इंडिया लवल पर रिलीस होगी फिल्म ने एक्टर का लुक काफी खौफनाक है जिसकी जलक फैंस पहले ही टीजर में देख चुके हैं फिल्म 2 जून 2023 को सिनेमा घरों में दस्तक देगी लेकिन उससे पहले पठान फिल्म रिलीस हो रही है और पठान में दीती का पाद को जौन अबराहम लीड रोल में नजर आएंगे पठान माइंड ब्लोइंग फिल्म होने वाली और बॉक्स आफिस पर आते ही शारू खान चाने वाले हैं वैल आप किस फिल्म का ज़ादा एक्साइटिंग ही वेट कर रहे हैं जवान फिल्म का या फिर पठान का नीचे कमेंड बॉक्स में अपनी अपनी राय ज़रूर श्रियर करें थांक्यू सो मच को पिढ़ा दे वहां से को चंदीगर में गए जहां उन्होंने ट्रेनिंग और फिर वो निकले अपने नय सफर पर सियाचिन ग्लेशर चड़ने से पहले मनोहत पाटिल ने अपने परिवार को कॉल किया और कहा कि आज वो ग्लेशर चड़ने वाले हैं फिर कुछ दिन बीत उनका फिर से कॉल आया और उन्होंने कहा कि वो बहुत खोश है क्योंकि वो पोस्ट के बड़े करीब है और शाइब उतनी उचाई पर पहुचने के बाद नेटवर्क ना मिले इसलिए वो आज ही सभवात करने बले हैं कुछ दिन और बीत गए पर उनका कॉल नहीं आया फि कुछ दिन बीद गए फिर से उनकी यूनिट का कॉल गया और कहा गया कि उनकी हालग बड़ी नाजुक है और उन्हें दिल्ली के एक हॉस्पिटल में एडमिट किया गया है उनका परिवार रोने लगा आर्मी द्वारा उनके परिवार को ये भी बताया गया कि उनके परिव परिवार उन्हें एक खोश आया उनकी हलक बड़ी नाजुक थी वो कुछ कह नहीं पा रहे थे ना हिल पा रहे थे ना डूल पा रहे थे उनका परिवार सिर्थ भावान को प्राथना कर रहा था फिर उसके अगले दिन मनोहर पाटिल की शरीर सुकरने लगी और उनकी सासे बहुत तेज होने लोगी और देखते ही देखते मनोहर पाटिल ने इस बेश को छोड़ दिया तो ऐसी ही एक वीव जवान की स्टोरी हो सकती है हमारी शारुखान स्टार जवान जाते जाते आपके लिए गुड़ नीज है अगर आप भी सिनिमा के दुन्या से जुड़ना और हमारे साथ काम करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिये हुए जॉब लिंक पर क्लिक करें और इस अपॉर्चरिटी का भरण पूर फायदा उठाईए मिरत हैं आपसे अगरी वीडियो में तब तक बने कब शुरू होगी शारुखान और नयंतारा के गान शारुख के साथ नयंतारा विजैसे तुपती जैसे माहिर आक्टर्स भी नजर आएंगे अब इस फिर्म को लेकर ये बताया जा रहा है कि पर्म का पहला गाना शूट होने वाला है इस गाने को कंपोज करेंगे फेमस कंपोजर अनिरुद अप्रेल के पहले हफते में गाने सूपर हिट होने चाहिए जिसके उपर फिल्म का सकस्स डिपेंड करता है और वो चाहते हैं कि गाने को लेकर कोई कोंट्रोवर्सी ना हो वैसे पठान के बाद शारुख खान जवान में इतने बीजी हो गया है कि अब उनकी एक धरक देखने के लिए उनके फैंस तरस रहे ह हम जल्द ही शारुख खान को फिल्म के जवदस गानों में देखने वाले हैं और जहां तक अपरेल के पहले हफते में पहला गाना शूट होगा तो उसकी जल्द ही देखने को मिलेगी इतना ही नहीं बलकि फिल्म का दूसरा गाना शूट होगा जिसमें हमें तिपिका पाद जुकुन इस फिल्म में क्यामियो करते हुए नजर आने वाली है। देखते हैं कि इटली और शारुक का डूओ क्या कमाल करता है। अगर रिलीस की बात की जाए तो ये फिल्म 2 जून 2023 को रिलीस होगी। तो आप इस फिल्म के लिए कितने एक्साइड़ है बताईए हमें कॉमेंट सेक्शन में साथ ही वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। आज के लिए बस इतना ही मैप रगती मिलूँगी आपसे नेक्स वीडियो में सेफ रहिए, मसकोई आते रहिए, बाबारे। अगर वो सरेंडर कर देगा। जैसे ही गदाफी बाहर आया उसके दोनों पैरो पर विद्रोहियों ने गोली मार दी। विद्रोहियों का गुस्ता बढ़ चुका था और सेना भी दूर थी। ऐसे में जब तक सेना वहां पहुँच पाई तब तक विद्रोहियों ने गदाफी को उसी की सोने की पिस्टॉल से गोली मार दी। ऐसे ही एक्शन पैक्ड होने वाली है शारुफ खान स्टारर जवान। आपका इस बार में क्या कहना है कॉमेंट सेक्शन में हमें जरूर बताईए। और अब जाते जाते आपके लिए फादे की बात। अगर आप भी सिनमा की दुनिया से जुणना चाहते हैं और काम करना तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिये हुए इस जॉब लिंक पर किक करिए और इस उपरचुनिटी का भरपूर पाइदा उठाईए। और इस वीडियो को कर दीजे लाइक और शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना पिलकुल न भूलियो और मुझे यानी शूती को जे तब तक के लिए जाखा गया था अब अपकमिंग फिल्म का एक नया पोस्टर सोशल मीडिया पर लीख हो गया है इसमें शारुफ खान के लंबे बाल नजर आ रहे हैं चेहरे पर बैंडिज के साथ मिस्ट्री लुक बरकरार रखा गया है और हाथ में नाइफ है जिसके अंदर S.R.K. का एक अलग चेहरा है इसमें फिल्म के लिए उमीदों को और भी बढ़ा दिया है जबकि कई प्रशंशा कीजर में उनके बैंडिज और चोटे लुक से शौक्ड हैं तो यहां जवान का लुक 1990 के लोग फ्रिय हॉलिवड एंटी हीरो फिल्म डार्क मैन के समा दिया गया था उसने अपनी विक्रित वचा को छिपाने के लिए खुद को पटियों में लपेट लिया और उन लोगों से बदला लेने के लिए लोट आया जिन्हों ने उसे मारने की कोशिश की थी बैंडिट लुक और फिल्म जवान के पोस्टर के गहन विशह ने ताई फ पताईए कि आपका इस बार में क्या कहना है और आप फिल्म के लिए कि इतने एक्साइटेड है कॉमेंट सेक्शन में अपनी रायल खान अपने डवल रोल में इंटेंस चे सीक्विंस के साथ जवान की शूटिंग खत्म करेंगे और अब इस फिल्म को लेकर लेटिस्ट है और अब वो आठ मार्श को चन्नई वापस चली गई नैंतारा का जवान के लिए मुंबई शिड्यूल काफी अच्छा रहा उन्होंने इस शिड्यूल में शारुक के साथ कुछ मतपून द्रिश्यों को शूट किया है जबकि कुछ की शूटिंग राजस्थान में ही जवान में शारुक खान के अलावा प्रियमणी, सान्या मनोत्रा और सुनील ग्रोवर भी एहम भूमिकाओं में नजर आएंगे वही नेगिटिव रोल में विजय से तुपती नजर आएंगे फिल्म का संगीत लोगप्रिय दक्षन संगीत निर्देशक अनिरुद्ध रवी जनर ने तयार किया है शारुक खान की कंपनी रेट चिलीज एंटर्टेंडमेंट द्वारा निर्मे जवान दो जून दो हजार तेस को पांच भाशाओं हिंदी, तमिल, तेल्गू, मल्यालम और कंणर में रिलीज होगी तो दोस्तों आपको इनके एक्शन सीन्स का कितना इ भी वारल हो रहा है, जिसे खुद फैंस ने बड़ी महनत से बनाया है, अपने केंखान के लिए जी हाँ, शारुक खान के कॉलकाता फैन क्लब ने उनका ये पोस्टर वारल कर दिया है, इसमें शारुक खान ब्लाक कलर के अटायर में हाथ में मशिन गन पकड़े हुए नजर रही है, शारुक का ये स्वाग सबको दीवाना बना रहा है, और इस फैन मेट पोस्टर पर नेटिजन्स काफी अच्छे कॉमेंट्स ही कर रहे हैं, दोस्तों सबने यही कहा है कि कॉलकाता वालों ने केंखान पर अपना जो प्यार बरसाया है, उसे देखकर केंखान जरूर खुश होंगे, कॉलकाता वाले शारुक का आक्शन अफ़तार देखने के लिए बेसबरी से इंतिज़ार कर रहे हैं, पर उन्हें 2 जून 2023 तक रूखना पड़ेगा, जब फिल्म रिलीस होगी, वैसे शारुक के साथ फिल्म में नए अंतारा नजर आने वाली है, विजै सेत पती विलन बने हैं, और संजु बाबा और डिमपल गर्ल्स दिपिका का क्यामियो होने वाला है, मतलब ये एक मर्टी स्टारल फिल्म है, वैसे जब शारुक क्विटर पर अपना हैस्टेक आस्क एसार के नाम का सेग्मेंट करेंगे, जिसमें फैंस उन्हें सवाल पूछते हैं, और उन्हें ठाइंक्यू भी कह सकते हैं, देखते हैं कि अब शारुक खान इस पोस्टर पर क्या कहते हैं, तो दोस्तों आप इस फर्म के लिए कितने एक साइडेड हैं, बताईए हमें कामेंट सेक्षन में, ताती वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा, आ अपना चेहरा लपेटे हुए शारुक को देखकर समझ नहीं आ रहा था कि उनका किरदार किस तरका होगा, पर इस सवाल का थोड़ा सा जवाब देते हुए बेकर्स ने खुलासा किया है कि शारुक खान फिल्म में डबल रूल निमाएंगे और उनके एक कैरेक्टर का नाम ह होगा राजवर्धन ठाकुर, पर दूसरे कैरेक्टर का नाम अभी तक नहीं बताया गया है, पर कुछ गौर किया आपने शारुक और राज, इनका कुछ न कुछ पिछले जनम का कनेक्शन है, तभी तो यहाँ पर भी उनके नाम में राज मौजूद है, और उनके इस नाम क के करेक्टर कितने फेमस हो चुके हैं, ये तो हम जानते ही हैं, उसमें दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे, महबते, दीवाना चलते चलते, राजू बन गया जेंटलमेन, रोहिच शेटी के दिलवाले, हे बेबी, बादशा और रब ने बना दी जोड़ी, ऐसी नौफ फि उसी के साथ-साथ, फिल्म में नेंतारा, सान्या मनूत्रा और फिल्म के विलन विजय से तुफती भी नजर आने वाले हैं, साउथ फिल्मेकर एटलिक कुमार, फिल्म के लिए जी तोड महनत कर रहे हैं, क्योंकि ये एक पैन इंडिया फिल्म है, तो तो एकते हैं कि 2023 में य ये जवान क्या धमाका करता है, साथ ही जाते जाते आप बताईए अपनी राय हमें कॉमेंट सेक्शन में, और वीडियो को कर दीजे लाइक और शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल ना भूले, और मुझे यानि शूती को दीजे जा, दिपिका पादुकोर और अब ये जोड़ी एटली के जवान के लिए एक और मैसी नम्मर के लिए फिर से मिल रही है, जहाँ दिपिका पादुकोर एक क्यामे हो लेकिन महत्वपून भूमिका में दिखाई देने के लिए तयार है, एटली 20 अप्रेल तक अपनी बहुत प्रतिक्षित मसाला फिल्म की शूटिंग पूरी कर लेंगे, फिल्म की शूटिंग 5 अप्रेल तक पूरी हो जाएगी, केवल दो गानों की शूटिंग अभी बाकी है, जहाँ एक तरफ शारुक खान और नैंतारा के साथ शूट किया जाने वाला एक रोमैंटिक नमबर है, वही दूसरा देपिका और शा अवतार ने इंटरनेट तोड़ दिया था, जवान फिल्म का मैसी दमाकेदार नमबर इस साल उनका तीसरा ग्रूवी गाना होगा और फैन्स पहले से ही उनकी केमेस्ट्री को फिर से देखने के लिए बहुत ज्यादा उत्सुख है, फिल्म का संगीत अनिरुद्ध रवीच अंदर द्वारा दिया गया है और अन्ने डीटेल्स गुपत रखे गए हैं, शारुक खान टहले साथ अप्रेल को नेंधारा के साथ रोमेंटिक ट्रैक शूट करेंगे, फिर दीपिका पादुकोन के साथ गाने की शूटिंग करेंगे, कथित तोर पर दीपिका पादुकोन फिल्म में शारुक खान की पत्नी की भूमिका निभाती है, जिसे मार दिया जाता है और अभिनेता अपनी पत्नी की मौत का बदला लेने के लिए एक मिशन पर निकल जाता है, शारुक खान फिल्म में दोहरी भूमिका निभा रहे हैं, जहां उन्होंने पिता और पुत्र क भूमिका निभाई है फिल्म ओम शांती ओम चैन्ने एक्सप्रेस हैपी न्यू यर और पठान के बाल शारुक खान और दिपिका पादुकोण की साथ में ये पाचवे फिल्म होगी व्यूज की बात करें तो पठान फिल्म के बेशरम रंग ने ये श्राज फिल्म के आधिकार वे हैं दो जून दो हजार तेज को स्क्रीन पर हिट होने के लिए पूरी तरह से तयार है आपको अंके लिए कितने एक्साइट है में फड़ा फट्स बताईए कॉमेंट सेक्षिन में और जाते जाते इस वाले वीडियो को कर दीजे लाइक और शेर और चानल को के बारे में कहानिया सुनाते महां से लोटने के बाद उनकी पोस्टिंग होई सियाचन ग्लेशियर में यह वही ग्लेशियर जहां टंप्रेचर माइनस में जाता है ऐसी कपकपाती थंड की शरीर को पिला दे वहां से को चंदीगर में गए जहां उन्होंने ट्रेनिंग और वो निकले अपने नए सफर पर. सियाचन ग्लेशियर चड़ने से पहले मनोहर पाटिल ने अपने परिवार को कॉल किया और कहा कि आज वह ग्लेशियर चड़ने वाले हैं. पिर कुछ दिन बीट गय उनका फैर से कॉल आया और उन्होंने कहा कि वह बहुत खुश है क्योंकि वो पोस्ट के बड़े करीब है और शाद उतनी उचाई पर पहुचने के बाद नेकवर्क ना मिले इसलिए वो आज ही सब बात करने माले हैं कुछ दिन और बीद गए पर उनका कॉल नहीं आया फिर 16 जुलाई को शाम आठ वजे उनके यूनिट से उनके परिवार को कॉल किया गया कि मनोहर पार्टिल को इंजूरी हो गई और उन्हें अस्पताल में एड्मिट किया गया है फिर कुछ दिन बीद गए फिर से उनकी यू बार में से कोई भी दो लुग दिल्ली जा सकते हैं दिल्ली पहुचने के बाद उन्हें पता चला कि मनोहर पार्टिल की ब्रेन सरजनी हुई है और वो भी बेहोश है बीज दिन बीद गए और मनोहर पार्टिल को खोश नहीं आया उसके अगले दिन बार उन्हें एक खोश अगले दिन मनोहर पार्टिल की शरीप सुकरने लगी और उनकी सासे बहुत तेज होने लगी और देखते ही देखते मनोहर पार्टिल ने इस देश को छोड़ दिया तो ऐसी ही एक वीर जवान की स्टोरी हो सकती है हमारी शारुखान स्टार्ट जवान जाते जाते आपके लिए गुड़ निउस है अगर आप भी सिनिमा की दुनिया से जुड़ना चाहते हैं और हमारे साथ काम करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दियो में जॉब लिंक पर क्लिक करें और इस अप्पॉर्चनिटी का भरभूर फायदा उठाई कब शुरू होगी शारुख खान और नयंतारा के गाने की शूटिंग या दिपिका पादु को न देंगी शारुख और नयंतारा का साथ दोस्तों साउथ फिल्म मेकर इटली कुमार और हमारे शारुख खान अपनी फिल्म जवान के लिए जी तोड महनत कर रहे हैं ये फिल्म 2023 की मोस्त अविटिट फिल्मों में शामिल है इस हाई बजट फिल्म में शारुख के साथ नयंतारा विजए से तुपती जैसे माहिर आक्टर्स भी नज़र आएंगे अब इस फिल्म को लेकर ये बताया जा रहा है कि फिल्म का पहला गाना शूट होने वाला है इस गाने को कंपोज करेंगे फेमस कंपोजर अनिरुद अप्रेल के पहले हफते में गाने की शूटिंग होगी वो भी मुंबई में वैसे फिल्म के लिए अप्रेल महिना बहुत ही जादा इंपोर्टेंट है क्योंकि इस महिने में फिल्म के दो गाने शूट हो जाएंगे इटली कुमार का ये प्लान है कि ये दोनों ही गाने सूपर हिट होने चाहिए जिसके ओपर फिल्म का सकस्स डेपेंड करता है और वो चाहते हैं कि गाने को लेकर कोई कॉइंट्रोवर्सी ना हो वैसे पठान के बाद शारुक खान जवान में इतने बीजी हो गए है कि अब उनकी एक जलक देखने के लिए उनके फैन्स तरस रहे हैं वैसे हम जल्द ही शारुक खान को फिल्म के जवदस गानों में देखने वाले हैं और जहां तक अपरेल के पहले हफते में पहला गाना शूट होगा तो उसकी जलक हमें जल्द ही देखने को मिलेगी इतना ही नहीं बलकि फर्म का दूसरा गाना शूट होगा जिसमें हमें तिपिका पादुकोन नजर आने वाली है यानि कि तिपिका पादुकोन इस फर्म में क्यामियो करते हुए नजर आने वाली है कहा जाता है कि ये गाना 15 अपरेल तक रिकॉर्ड हो सकता है वैसे बेशरम रंग गाने को लेकर जो बवाल हुआ था उसे ध्यान में रखते हुए इटली कुमार पुहती सावधानी से गाने को शूट करना चाहते हैं जेखते हैं कि इटली और शारुक का डूओ क्या कमाल करता है अगर रिलीस की बात की जाए तो ये फिल्म 2 जून 2023 को रिलीस होगी तो आप इस फिल्म के लिए कितने एक्साइड़ है बताईए हमें कॉमेंट सेक्शन में साथ ही वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा आज के लिए बस इतना ही मैट रगती मिलूँगी आपसे नेक्स वीडियो में सेप रहिए मसको आते रहिए बाबार नाटो सेना उसे ढून रही थी तबी सेना को ये इन्फॉर्मेशन मिली कि 25 से 30 गाडियों का एक काफिला उस गाओं की तरफ देखा गया है सेना हेलिकॉप्टर से बंबारी करने लगी आदी से जादा गाणिया बंबारी में उड़ गई और जितने बच्चे लोग थे वो गाओं की गलियों में तरबतर भागने लगे विद्रोहियों ने एक छोटे से पाइप में छुपे गदाफी को बाहर आने की नसीहत दी उसे कहा गया कि सेना उस पर हमला नहीं करेगी अगर वो सरेंडर कर देगा जैसे ही गदाफी बाहर आया उसके दोनों पैरों पर विद्रोहियों ने गोली मार दी विद्रोहियों का गुस्ता बढ़ चुका था और सेना भी दूर थी ऐसे में जब तक सेना वहां पहुच पाई तब तक विद्रोहियों ने गदाफी को उसी की सोने की पिस्टॉल से गोली मार दी ऐसे ही एक्शन पैक्ड होने वाली है शारुख खान स्टारर जवान आपका इस बार में क्या कहना है? कॉमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताईए और अब जाते जाते आपके लिए फादे की बात अगर आप भी सिनमा की दुनिया से जुनना चाहते हैं तो description box में दिये हुए इस job link पर कीक करिए और इस opportunity का भरपूर फायदा उठाइए और इस वीडियो को कर दीजे like और share और चैनल को subscribe करना फिल्कुल ना भूलियो और मुझे यानी शूती को दीजे तब तक के लिए जाठा गया था और हाथ में knife है जिसके अंदर SRK का एक अलग चहरा है इसने फिल्म के लिए उमीदों को और भी बढ़ा दिया है जबकि कई प्रशंशक टीजर में उनके bandage और चोटे लुक से शौक्ड है तो यहाँ जवान का लुक 1990 के लोग फ्रे हॉलिवड एंटी हीरो फिल्म डार्क मैन के समान ही लग रहा है दोस्तो यर 1990 की सूपर हीरो फिल्म में लियाम निसन ने टाइटैनिक एंटी हीरो की भूमे का निभाई थी जिसे जिन्दा जलाने के बाद मृत के लिए छोड़ दिया गया था उसने अपनी वीकृत वचा को छिपाने के लिए खुद को पटियों में लपेट लिया और उन लोगों से बदला लेने के लिए लोट आया जिन्हों ने उसे मारने की कोशिश की थी बैंड़ लुक और फिल्म जवान के पोस्टर के गहन विशह ने काई फान्स को तुलना करने के लिए फ्रेरित किया है कुछ लोग कह रहे हैं कि शारुक खान ने डाक मैन से जवान लुक की नकल की एक यूजर में लिखा शारुक जी 1990 की डाक मैन हॉलिवूड फिल्म नहीं देखी क्या दोस्तों आप बताइए कि आपका इस बार में क्या कहना है और आप फिल्म के लिए कितने एक्साइटेड है कॉमेंट सेक्शन में अपनी राय खान अपने डबल रोल में इंटेंस चे सीक्विंस के साथ जवान की शूटिंग खत्म करेंगे और अब इस फिल्म को लेकर लेटेस्ट अपडेट ये है कि फिल्म की लीडिंग लेडी नैंतारा ने भी एक हफते के मुंबई शिड्यूल को पूरा कर लिया है नैंतारा ने जवान का 9 दिन का लंबा शिड्यूल पूरा कर लिया है और अब वो 8 मार्श को चन्नई वापस चली गए नैंतारा का जवान के लिए मुंबई शिड्यूल काफी अच्छा रहा उन्होंने इस शिड्यूल में शारुक के साथ कुछ महतुपून द्रिश्यों को शूट किया है जबकि कुछ की शूटिंग राजस्थान में ही जाएगी हलाकि मेकर्स ने अभी इसके लिए डेट्स लॉक नहीं किये है कुछ सीन्स ऐसे हैं जो निश्चेत रूप से लोगों की जग्यासा को बढ़ा देंगे जवान में शारुक खान के अलावा प्रिया मनी, सान्या मनोत्रा और सुनील ग्रोवर भी एहम भूमिकाओं में नजर आएंगे वही नेगिटिव रोल में विजए से तुपती नजर आएंगे फिल्म का संगीत लोगप्रिय दक्षन संगीत निर्देशक अनिरुद्ध रवी चंदर ने तयार किया है शारुखान की कंपनी रेट चिलीज एंटर्टेंडमेंट द्वारा निर्मे जवान 2 जून 2023 को पांच भाशाओं हिंदी, तमिल, तेल्गू, मल्यालम और कंणर में रिलीज होगी तो दोस्तों आपको इनके एक्शन सीन्स का कितना इंतजार है मैं फड़ा फ़र से बताईए कॉमेंट सेक्शन में और जाते जाते इस वाले वीडियो को कर दीजे लाइक और शेयर और चैनल को सब्स्क्राइब करना बिल्कुल भूलिए और फिलाल के लिए बढ़ चुके हैं तरसल जवान पर्म का पोस्टर अभी वारल हो रहा है जिसे खुद फैंस ने बड़ी महनत से बनाया है अपने केंखान के लिए जी हाँ शारुक खान के कॉलकाता फैन क्लब ने उनका ये पोस्टर वारल कर दिया है इसमें शारुक खा के अटायर में हाथ में मशिन गन पकड़े हुए नजर आ रहे हैं इसे के साथ उनके मुँ में जलती सिगरेट भी नजर आ रही है शारुक का ये स्वाग सबको दीवाना बना रहा है और इस फैन मेट पोस्टर पर नेटिजन्स काफी अच्छे कॉमेंट्स की कर रहे हैं दो पर उन्हें 2 जून 2023 तक रूखना पड़ेगा जब फिल्म रिलीस होगी वैसे शारुक के साथ फिल्म में नए अंतारा नजर आने वाली है विजय सेतु पती विलन बने हैं और संजु बाबा और डिमपल गर्स दिपिका का क्यामियो होने वाला है मतलब ये एक मर्टी स्टा फिल्म है वैसे जब शारुक ट्विटर पर अपना हैस्टेक आस्क एसार के नाम का सेग्मेंट करेंगे जिसमें फैंस उन्हें सवाल पूस्ते हैं उसमें शारुक इस पोस्टर को लेकर भी बात कर सकते हैं और उन्हें ठाइंक्यू भी कह सकते हैं देखते हैं कि अब प्राउड फील हो ऐसा काम कर चुके हैं वहाँ पर उनसे जुड़ी हर एक छूटी खबर इंपोर्टेंट है वैसे जवान का जो पोस्टर था जिसमें पटियों में अपना चेहरा लपेटे हुए शारुक को देखकर समझ नहीं आ रहा था कि उनका किरदार किस तरका होगा पर इस सवाल का थोड़ा सा जवाब देते हुए बेकर्स ने खुलासा किया है कि शारुक खान फिल्म में डबल रूल निभाएंगे और उनके एक कैरेक्टर का नाम होगा राज वर्धन ठाकुर पर दूसरे कैरेक्टर का नाम अभी तक नहीं बताये गया है पर कुछ गौर किय अपने शारुक और राज इनका कुछ न कुछ पिछले जुनम का कनेक्शन है तभी तो यहाँ पर भी उनके नाम में राज मौजूद है और उनके इस नाम के कैरेक्टर कितने फेमस हो चुके हैं ये तो हम जानते ही हैं उसमें दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे महबते द कैरेक्टर बन गया वैसे जवान में हमें दिपिका पादुकोण और संजेदत कैमियो करते हुए नजर आएंगे पर उनका कैरेक्टर काफी ज्यादा इंपोर्टेंट होगा उसी के साथ साथ फिल्म में नैंतारा सान्या मनूत्रा और फिल्म के विलन विजह से तुफती भी नजर आने वाले हैं साथ फिल्मेकर एटलिक कुमार फिल्म के लिए जीत तोड मेंदत कर रहे हैं क्योंकि ये एक पैन इंडिया फिल्म है तो एक्ते हैं कि 2023 में ये जवान क्या धमाका करता है साथी जाते जाते आप बताए अपनी राय हमें कॉमेंट सेक्शन में और वीड अपनी बहुत प्रतिक्षित मसाला फिल्म की शूटिंग पूरी कर लेंगे फिल्म की शूटिंग पाँच अपरेल तक पूरी हो जाएगी केवल दो गानों की शूटिंग अभी बाकी है जहां एक तरफ शारुक खान और नैंतारा के साथ शूट किया जाने वाला एक रोमैं इक नमबर है वही दूसरा देपिका और शारुक की मौजूदगी वाला एक ट्रैक है देपिका पादुकोर्ड और शारुक खान पहले ही पठान के टाइटल ट्रैक जूमे जो पठान के साथ चार्ट बस्टर पर हिट हो चुके हैं फिल्म का दूसरा मैसी ट्रैक बेशर्म परंग था जोहां दीपिका पादुकोन के बदले अवतार ने इंटरनेट तोड़ दिया था जवान फिल्म का मैसी दमाकेदार नंबर इस साल उनका तीसरा गुरूवी गाना होगा और फैंस पहले से ही उनकी केमेस्ट्री को फिर से देखने के लिए बहुत ज्यादा उत्सु फिल्म का संगीत अनिरुद्ध रवीचंदर द्वारा दिया गया है और अन्ने डीटेल्स गुप्त रखे गए हैं शारुक खान पहले साथ अप्रेल को नेंधारा के साथ रोमेंटिक ट्रैक शूट करेंगे फिर दीपिका पादुकोन के साथ गाने की शूटिंग करेंगे जहां उन्होंने पिता और पुत्र की भूमिका निभाई है फिल्म ओम शांति ओम चैन्ने एक्सप्रेस हैपी न्यू यर और पठान के बाद शारुक खान और दिपिका पादुकोन की साथ में ये पाचवे फिल्म होगी व्यूज की बात करें तो पठान फिल्म के बेशरम रंग ने ये श्राज फिल्म के आधिकारिक यूट्यूब चैनल पर 391 मिलियन से अधिक व्यूज बटो रहे हैं जबकि जूमे जो पठान ने 422 मिलियन व्यूज हासिल किये हैं जवान शारुक खान नेंतारा और विजय सेतुपती के साथ दिपिका पादुकोन एक से तयार है आप के लिए कितने एक्साइटेड है मैं फड़ा फर्स बताईए कॉमेंट सेक्शन में और जाते जाते इस वारे वीडियो को कर दीजे लाइक और शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूले और मुझे यानि शूती को दीजे जाज़त नमसकार उनमें देजभक्ती कूट-कूट कर भरी थी जब वो गाम लोटे थे तो वहां के बच्चों के साथ वो बाते करते खेलते उन्हें भारती सेना के बारे में कहानिया सुनाते वहां से लोटने के बाद उनकी पूस्टिंग होई सियाचन ग्लीशेज में ये वही ग्लीशेज जहां टमप्रेचर माइनस में जाता है ऐसी कपकपाती थंड की शरीर को पिगला दे वहां से को चंदीगर में गए जहां उन्होंने ट्रेनिंग और फिर वो निकले अपने नए सफर पर सियाचन ग्लीशेज चड़ने से पहले मनोहर पांटिल ने अपने परिवार को कॉल कि और कहा कि आज वो ग्लेशेज चड़ने वाले है फिर कुछ दिन बीट गये उनका फिर से कॉल आया और उन्होंने कहा कि वो बहुत खुश है क्योंकि वो पोस्ट के बड़े करीब है और शाइब उतनी उचाईब पर पहुचने के बाद नेटवर्क ना मिले इसले वो आज ह कि सब बात करने बले हैं कुछ दिन और बीट गये पर उनका कॉल नहीं आया फिर 16 जुलाई को शाम आठ वजे उनके यूनिट से उनके परिवार को कॉल किया गया कि मनोहर पार्टिन को इंजूरी हो गई और उन्हें अस्पताल में एड्मिट किया गया है फिर कुछ दिन ब परिवार को यह भी बताया कि उनके परिवार में इसे कोई भी दो लुग दिली जा सकते हैं दिली पहुचने के बार उन्हें पता चला कि मनोहर पाटिन की ब्रेइन सर्जिरी होई है और वो भी बेहोश है बीस दिन बीद कय ओर मनोहर पाटिन को खोश नहीं था उसके अगल देखे ही एक वीव जवान की स्टॉरी हो सकती है हमारी शारुकान स्टारर जवान जाते जाते आपके लिए गुड निव्स है अगर आप भी सिनिमा की दुनिया से जुड़ना चाहते हैं और हमारे साथ काम करना चाहते हैं तो description box में दीए हुए job link पर click करें और इस opportunity का भर पूर फायदा उठाइए मेरत हैं आपसे अगरी वीडियो में तब तक बनेगी शूरू होगी शारुक खान और नयांतारा के गाने की shooting या दिपिका पादु को न देंगी शारुक और नयांतारा का साथ दोस्तों साउथ फिल्म मेकर इटली कुमार और हमारे शारुक खान अपनी फिल्म जवान के लिए जी तोड मेहनत कर रहे हैं ये फिल्म दो हजार टेईस की most अबटेट फिल्मों में शामिल है इस हाई बजट फिल्म में शारुक के साथ नयांतारा विजैसे तुपती जैसे माहिर आप्टर्स भी नजर आएंगे अब इस फिल्म को लेकर ये बताया जा रहा है कि फिल्म का पहला गाना शूट होने वाला है इस गाने को कंपोज करेंगे फेमस कंपोजर अनिरुद अप्रेल के पहले हफ़ते में गाने की शूटिंग होगी वो भी मुंबई में वैसे फिल्म के लिए अप्रेल महिना बहुत ही जादा इंपोर्टेंट है क्योंकि इस महिने में फिल्म के दो गाने शूट हो जाएंगे इटली कुमार का ये प्लान है कि ये दोनों ही गाने सूपर हिट होने चाहिए जिसके ओपर फिल्म का सक्सेस डिपेंड करता है और वो चाहते हैं कि गाने को लेकर कोई कॉइंट्रोवर्सी ना हो वैसे पठान के बाद शारुख खान जवान में इतने बीजी हो गए है कि अब उनकी एक ज़लक देखने के लिए उनके फैन्स तरस रहे हैं वैसे हम जल्द ही शारुख खान को फिल्म के जवदस गानों में देखने वाले हैं और जहां तक अपरेल के पहले हफते में पहला गाना शूट होगा तो उसकी जलक हमें जल्द ही देखने को मिलेगी इतना ही नहीं बलकि फर्म का दूसरा गाना शूट होगा जिसमें हमें दिपिका पादुकोन नजर आने बाली है यानि कि दिपिका पादुकोन इस फर्म में क्यामियो करते हुए नजर आने बाली है कहा जाता है कि ये गाना 15 अपरेल तक रिकॉर्ड हो सकता है वैसे बेशरम रंग गाने को लेकर जो बवाल हुआ था उसे ध्यान में रखते हुए इटली कुमार बहुती सावधानी से गाने को शूट करना चाहते हैं देखते हैं कि इटली और शारुक का डूओ क्या कमाल करता है अगर रिलीज की बात की जाए तो ये फिल्म 2 जून 2023 को रिलीज होगी तो आप इस फिल्म के लिए कितने एकसाइड़ है बताईए हमें कॉमेंट सेक्षन में साथ ही वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा आज के लिए बस इतना ही मैं प्रगती मिलूँगी आपसे नेक्स वीडियो में सेफ रहिए मसकोई आते रहिए बाबार नाटो सेना उसे ढून रही थी तबी सेना को ये इनफॉर्मेशन मिली कि 25 से 30 गाडियों का एक काफिला उस गाओं की तरफ देखा गया है सेना हेलिकॉप्टर से बंबारी करने लगी आदी से जादा गाडियां बंबारी में उड़ गई और जितने बच्चे लोग थे वो गाओं की गलियों में तरबतर भागने लगे विद्रोहियों ने एक छोटे से पाइप में छुपे गदाफी को बाहर आने की नसीहत दी उसे कहा गया कि सेना उस पर हमला नहीं करेगी अगर वो सरेंडर कर देगा जैसे ही गदाफी बाहर आया उसके दोनों पैरों पर विद्रोहियों ने गोली मार दी विद्रोहियों का गुस्ता बढ़ चुका था और सेना भी दूर थी ऐसे में जब तक सेना वहां पहुच पाई तब तक विद्रोहियों ने गदाफी को उसी की सोने की पिस्टॉल से गोली मार दी ऐसे ही एक्शन पैक्ड होने वाली है शारुख खान स्टारर जवान आपका इस बार में क्या कहना है कॉमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताईए और अब जाते जाते आपके लिए फादे की बात चेहरे पर बैंडिज के साथ मिस्ट्री लुक बरकरार रखा गया है और हाथ में नाइफ है जिसके अंदर SRK का एक अलग चेहरा है इसमें फिल्म के लिए उमीदों को और भी बढ़ा दिया है जबकि कई प्रशंशा कीजर में उनके बैंडिज और चोटे लुक से शौक्ड है तो यहाँ जवान का लुक 1990 के लोगफ्रे हॉलिवड एंटी हीरो फिल्म डाक मैन के समान ही लग रहा है दोस्तो यहर 1990 की सूपर हीरो फिल्म में लियाम निसन ने टाइटैनिक एंटी हीरो की भूमे का निभाई थी जिसे जिन्दा जलाने के बाद मृत के लिए छोड़ दि थी बैंड़ लुक और फिल्म जवान के पोस्टर के गहन विशह ने काई फान्स को तुल्ना करने के लिए फ्रेरित किया है कुछ लोग कह रहे हैं कि शारुक खान ने डाक मैन से जवान लुक की नकल की एक यूजर में लिखा शारुक जी 1990 की डाक मैन हॉलिवड फिल्म नह शूटिंग खद्म करेंगो और उब इस फिल्म को लेकर लेटेस्ट अबडेट यहाँ कि फिल्म की लीडिंग लेडि के नैन्थारा ने भी एक हफते के मुंब spur को पूरा कर लिया है नैन्थारा ने जवान का नो दिन का लंबा शीडू पूरा कर और अब वो आठ मार्श को चन्नई वापस चली गई नैंतारा का जवान के लिए मुंबई शिड्डूल काफी अच्छा रहा उन्होंने इस शिड्डूल में शारुक के साथ कुछ मतुकूंद रिश्यों को शूट किया है जबकि कुछ की शूटिंग राजस्थान में ही जाए कुछ सीन्स ऐसे हैं जो निश्चत रूप से लोगों की जग्यासा को बढ़ा देंगे जवान में शारुक खान के अलावा प्रिया मणी सान्या मनोत्रा और सुनील ग्रोवर भी एहम भूमिकाओं में नजर आएंगे वही नेगिटिव रोल में विज़े से तूपती नजर आएंगे फिल्म का संगीत लोगप्रिय दक्षन संगीत निर्देशक अनिरुद्ध रवी चंदर ने तयार किया है शारुक खान की कंपनी रेट चिलीज एंटर्टेइन्मेंट द्वारा निर्मे जवान दो जून दोहजार तेईस को पांच भाशाओं हिंदी तमिल तेलग मल्यालम और कंणर में रिलीज होगी तो दोस्तों आपको इनके एक्शन सीन्स का कितना इंतजार है मैं फड़ा पर से बताईए कॉमेंट सेक्शन में और जाते जाते इस वाले वीडियो को कर दीजे लाइक और शेयर और चैनल को सब्स्ट्राइब करना बिल्कुल भूलिए और फिलाल के लिए बढ़ चुके हैं तरसल जवान फर्म का पोस्टर अभी वारल हो रहा है जिसे खुद फैंस ने बड़ी महनत से बनाया है अपने किंख खान के लिए जी हाँ शारुक खान के कॉलकाता फैन क्लब ने उनका ये पोस्टर वारल कर दिया है इसमें शारुक ब्लाक कलर के अटायर में हाथ में मशिन गन पकड़े हुए नजर आ रहे हैं इसे के साथ उनके मुँ में जलती सिगरेट भी नजर आ रही है शारुक का ये स्वाग सबको दीवाना बना रहा है और इस फैन मेट पोस्टर पर नेटिजन्स काफी अच्छे कॉमेंट्स ही कर दोस्तों सब ने यही कहा है कि कॉलकता वालों ने केंखान पर अपना जो प्यार बरसाया है उसे देखकर केंखान जरूर खुश होंगे कॉलकता वाले शारुक का एक्शन अपतार देखने के लिए बेसबरी से इंतिज़ार कर रहे हैं पर उन्हें 2 जून 2023 तक रुखना प्लव यह एक मर्टी स्टार फिल्म है वैसे जब शारुक ट्विटर पर अपना हैस्टेक आस्क एसार के नाम का सेग्मेंट करेंगे जिसमें फैंस उन्हें सवाल पूस्ते हैं उसमें शारुक इस पोस्टर को लेकर भी बात कर सकते हैं और उन्हें ठाइंक्यू भी कह सकते हैं देखते हैं कि अब शारुक खान इस पोस्टर पर क्या कहते हैं तो दोस्तों आप इस फर्म के लिए कितने एक्साइटेड हैं बताईए हमें कॉमेंट सेक्षन में ताती वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा आज के लिए बस इतना ही मैं प्रगती समच नहीं आ रहा था कि उनका किरदार किस तरका होगा पर इस सवाल का थोड़ा सा जवाब देते हुए बेकर्स ने खुलासा किया है कि शारुक खान फिल्म में डबल रूल निभाएंगे और उनके एक कैरेक्टर का नाम होगा राजवर्धन ठाकुर पर दूसरे कैरेक्ट है और उनके इस नाम के कैरेक्टर कितने फेमस हो चुके हैं ये तो हम जानते ही हैं उसमें दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे महबते दीवाना चलते चलते राजू बन गया जेंटलमेन रोहिच शेटी के दिलवाले हे बेबी बादशा और रब ने बना दी जोड़ी ऐसी 9 फिल्म में शामिल हैं जिसमें राज का इकॉनिक कैरेक्टर नजर आया था या आईकॉनिक कैरेक्टर बन गया वैसे जवान में हमें दिपिका पादुकोण और संजेदत कैमियो करते हुए नजर आएंगे पर उनका कैरेक्टर काफी ज्यादा इंपोर्टेंट होगा उसी क देखते हैं कि 2023 में ये जवान क्या धमाका करता है साथ ही जाते जाते आप बताइए अपनी राय हमें कॉमेंट सेक्षन में और वीडियो को कर दीजे लाइक और शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल न भूले और मुझे यानि शूती को दीजे जाए दिपिका पा जहां दिपिका पादुकोर एक क्यामे ओ लेकिन महतपून भूमिका में दिखाई देने के लिए तयार है एटली 20 अप्रेल तक अपनी बहुत प्रतिक्षित मसाला फिल्म की शूटिंग पूरी कर लेंगे फिल्म की शूटिंग 5 अप्रेल तक पूरी हो जाएगी केवल दो की शूटिंग अभी बाकी है जहां एक तरफ शारुक खान और नैंतारा के साथ शूट किया जाने वाला एक रोमैंटिक नंबर है वही दूसरा देपिका और शारुक की मौजूदगी वाला एक ट्रैक है देपिका पादुकोर और शारुक खान पहले ही पठान के टाइटल जूमे जो पठान के साथ चार्ट बस्टर पर हिट हो चुके है फिल्म का दूसरा मैसी ट्रैक बेशर्म रंग था जोहां देपिका पादुकोर के बदले अवतार ने इंटरनेट तोड़ दिया था जवान फिल्म का मैसी दमाकेदार नंबर इस साल उनका तीसरा गुरूवी गाना होगा और फैन्स पहले से ही उनकी केमेस्ट्री को फिर से देखने के लिए बहुत ज्यादा उत्सुक है फिल्म का संगीत अनिरुद्ध रवीचंदर द्वारा दिया गया है और अन्ने डीटेल्स गुप्त रखे गए है शारुक खान पहले साथ अप्रेल को नेंधार के साथ romantic track shoot करेंगे फिर दीपिका पादुकोन के साथ गाने की shooting करेंगे कथित तौर पर दीपिका पादुकोन फिल्म में शारुक खान की पत्नी की भूमिका निभाती है जिसे मार दिया जाता है और अभिनेता अपनी पत्नी की मौत का बदला लेने के लिए एक मिशन पर न पठान के बाद शारुक खान और दिपिका पादुकोन की साथ में ये पाचवे फिल्म होगी व्यूज की बात करें तो पठान फिल्म के बेशरम रंग ने ये श्राज फिल्म के आधिकारिक यूट्यूब चैनल पर 391 मिलियन से अधिक व्यूज बटो रहे हैं जबकि जूमे जो पठान ने 422 मिलियन व्यूज हासिल किये है जवान शारुक खान नेंतारा और विज़स एतुपती के साथ दिपिका पादुकोन एक विशेश भूमिका में है दो जून 2030 को स्क्रीन पर हिट होने के लिए पूरी तरह से तयार है आप फिल्म के लिए कितने एक्साइटेड है मैं फड़ा फट सबताईए कॉमेंट सेक्शन में और जाते जाते इस वाले वीडियो को कर दीजे लाइक और शेर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूले हैं और मुझे यानि शूति को दीजे इजाजत नमस्कार सियाचिन ग्लेशर चड़ने से पहले मनोहर पार्टिल ने अपने परिवार को कॉल किया और कहा कि आज वो ग्लेशर चड़ने वाले है फिर कुछ दिन बीट गये उनका फेर से कॉल आया और उन्होंने कहा कि वो बहुत खुश है क्योंकि वो पोस्ट के बड़े करीब है और शार्ट उतनी उचाई पर पहुचने के बाद नेटवर्क ना मिले इसलिए वो आज ही सभबात करने वाले है कुछ दिन और बीट गये पर उनका कॉल नहीं आया फिर 16 जुलाई को शाम 8 वजे उनके यूनिट से उनके परिवार को कॉल किया गया कि मनोहर पार्टेल को इंजूरी हो गई है और उन्हें अस्पताल में एड्मिट किया गया है फिर कुछ दिन बीट गया फिर से उनके यूनिट का कॉल गया और कहा गया की उनकी हालग बड़ी नाजुक है और उन्हें दिल्ली के एक hospital में अडमिड किया गया है उनका परिवार रोने लगा आर्मी द्वारा उनके परिवार को ये भी बताया गया की उनके परिवार में से कोई भी दो नोग दिल्ली जा सकते हैं दिल्ली पहुचने के बाद उन्हें पता चबा कि मनोहर पाटिल की ब्रेन सर्जरी हुई है और वो भी बेहोश है। बीज दिन बीद गए और मनोहर पाटिल को होश नहीं आया। उसके अगले दिन बाद उन्हें एक होश आया, उनकी हले बड़ी नाजुख थी। वो उनका परिवार सिर्फ भावार को प्राथना कर रहा था। फिर उसके अगले दिन मनोहर पाटिल की शरीक सुकड़ने लगी और उनकी सासे बहुत तेज होने लगी। और देखते ही देखते मनोहर पाटिल ने इस देश को छोड़ दिया। तो ऐसी ही एक वीर जवान की स्टोरी हो सकती है हमारी शारुख खान स्टारट जवान। जाते जाते आपके लिए गुड़ नीज है अगर आप भी सिनिमा के दुनिया से जुड़ना चाहते हैं और हमारे साथ काम करना चाहते हैं कब शुरू होगी शारुख खान और नयंतारा के गाने की शूटिंग या दिपिका पादुकों देंगी शारुख और नयंतारा का साथ दोस्तों साथ फिल्म मेकर एटली कुमार और हमारे शारुख खान अपनी फिल्म जवान के लिए जी तोड महनत कर रहे हैं ये फिल्म 2023 की मोस्ट अविटिट फिल्मों में शामिल है इस हाई बजट फिल्म में शारुख के साथ नयंतारा विजए से तुपती जैसे माहिर आप्टर्स भी नजर आएंगे अब इस फिल्म को लेकर ये बताया जा रहा है कि फिल्म का पहला गाना शूट होने वाला है इस गाने को कंपोज करेंगे फेमस कंपोजर अनिरुद अप्रेल के पहले हफते में गाने की शूटिंग होगी वो भी मुंबई में वैसे फिल्म के लिए अप्रेल महिना बहुत ही जादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस महिने में फिल्म के दो गाने शूट हो जाएंगे इटली कुमार का ये प्लान है कि ये दोनु ही गाने सूपर हिट होने चाहिए जिसके ओपर फिल्म का सक्सेस डिपेंड करता है और वो चाहते हैं कि गाने को लेकर कोई कॉइंट्रोवर्सी ना हो वैसे पठान के बाद शारुख खान जवान में इतने बीजी हो गया है कि अब उनकी एक जल्द देखने के लिए उनके फैन्स तरस रहे हैं वैसे हम जल्द ही शारुख खान को फिल्म के जवदस गानों में देखने वाले है और जहां तक अपरेल के पहले हफते में पहला गाना शूट होगा तो उसकी जल्द ही देखने को मिलेगी इतना ही नहीं बलकि फिल्म का दूसरा गाना शूट होगा जिसमें हमें तिपिका पादुकोन नजर आने वाली है यानि कि तिपिका पादुकोन इस फिल्म में क्यामियो करते हुए नजर आने वाली है कहा जाता है कि ये गाना 15 अपरेल तक रिकॉर्ड हो सकता है वैसे बेशरम रंग गाने को लेकर जो बवाल हुआ था उसे ध्यान में रखते हुए एटलिक मार पहुती सावधानी से गाने को शूट करना चाहते हैं जेखते हैं कि एटलियो और शारुक का डूओ क्या कमाल करता है अगर रिलीस की बात की जाए तो ये फिल्म 2 जून 2023 को रिलीस होगी तो आप इस फिल्म के लिए कितने एक्साइड़ है बताईए हमें कॉमेंट सेक्षन में साथ ही वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलियेगा आज के लिए बस इतना ही मैट रगती मिलूंगी आपसे नेक्स वीडियो में नाटो सेना उसे ढूंड रही थी तबी सेना को ये इन्फॉर्मेशन मिली कि 25 से 30 गाडियों का एक काफिला उस गाओं की तरफ देखा गया है सेना हेलिकॉप्टर से बंबारी करने लगी आदी से जादा गाडियां बंबारी में उड़ गई और जितने बच्चे लोग थे वो गाओं की गलियों में तरबतर भागने लगे विद्रोहिओं ने एक छोटे से पाइप में छुपे गदाफी को बाहर आने की नसीहत दी उसे कहा गया कि सेना उस पर हमला नहीं करेगी अगर वो सरेंडर कर देगा जैसे ही गदाफी बाहर आया उसके दोनों पैरों पर विद्रोहिओं ने गोली मार दी विद्रोहियों का गुस्ता बढ़ चुका था और सेना भी दूर थी ऐसे में जब तक सेना वहाँ पहुँच पाई तब तक विद्रोहियों ने गदाफी को उसी की सोने की पिस्टॉल से गोली मार दी ऐसे ही एक्शन पैक्ड होने वाली है शारुप खान स्टार जवान आपका इस बार में क्या कहना है कॉमेंट सेक्शन में हमें जरूर बताईए और अब जाते जाते आपके लिए फादे की बात अगर आप भी सिनमा की दुनिया से जुनना चाहते हैं और काम करना चाहते हैं त जे यानि शूती को दीजे तब तक के लिए जाठा गया था अब अपकमिंग फिल्म का एक नया पोस्ट सोशल मीडिया पर लीख हो गया है इसमें शारुप खान के लंबे बाल नजर आ रहे हैं चेहरे पर बैंडिज के साथ मिस्ट्री लुक बरकरार रखा गया है और हाथ म नाइफ है जिसके अंदर S.R.K का एक अलग चेहरा है इसने फिल्म के लिए उमीदों को और भी बढ़ा दिया है जबकि कई प्रशंशक टीजर में उनके बैंडिज और चोटे लुक से शौक रहे हैं तो यहां जवान का लुक 1990 के लोग प्रे हॉलिवड एंटी हीरो फिल्म के लिए छोड़ दिया गया था उसने अपनी विकृत वचा को छिपाने के लिए खुद को पटियों में लपेट लिया और उन लोगों से बदला लेने के लिए लोट आया जिनों ने उसे मारने की कोशिश की थी बैंडिट लुक और फिल्म जवान के पोस्टर के गहन विश की क्या दोस्तों आप बताईए कि आपका इस बार में क्या कहना है और आप फिल्म के लिए कितने एक्साइटेड है कॉमें सेक्शन में अपनी राय खान अपने डबल रोल में इंटेंस चे सीक्विंस के साथ जवान की शूटिंग खत्म करेंगे और अब इस फिल्म को लेकर लेटेस्ट अपडेट ये है कि फिल्म की लीडिंग लेडी नैंतारा ने भी एक हफते के मुंबई शडियूल को पूरा कर लिया है नैंतारा ने जवान का नौ दिन का लंबा शडियूल पूरा कर लिया है और अब वो आठ मार्श को चन्नई वापस चले गए नैंतारा का जवान के लिए मुंबई शिड्डूल काफी अच्छा रहा उन्होंने इस शिड्डूल में शारुक के साथ कुछ महतुपून द्रिश्यों को शूट किया है जबकि कुछ की शूटिंग राजस्थान में ही जाएगी हलाकि मेकर्स ने अभी इसके लिए डेट्स लॉक नहीं किये है कुछ सीन्स ऐसे हैं जो निश्चेत रूप से लोगों की जग्यासा को बढ़ा देंगे जवान में शारुक खान के अलावा प्रिया मनी, सान्या मनोत्रा और सुनील ग्रोवर भी एहम भूमिकाओं में नज़र आएंगे वही नेकिटिव रोल में विजए से तुपती नज़र आएंगे फिल्म का संगीत लोग प्रिया दक्षन संगीत निर्देशक अनिरुद्ध रवी चन्नर ने तयार किया है शारुक खान की कंपनी रेट चिलीज एंटर्टेइन्मेंट द्वारा निर्मे जवान 2 जून 2023 को 5 भाशाओं हिंदी, तमिल, तेलगू, मल्यालम और कंणर में रिलीज होगी तो दोस्तों आपको इनके एक्षन सीन्स का कितना इंतजार है मैं फड़ा पर से बताईए कॉमेंट सेक्शन में और जाते जाते इस वाले वीडियो को कर दीजे लाइक और शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल भूलिए और फिलाल के लिए बढ़ चुके हैं तरसल जवान परन का पोस्टर अभी वारल हो रहा है जिसे खुद फैंस ने बड़ी महनत से बनाया है अपने केंख खान के लिए जी हाँ शारुक खान के कॉलकाता फैन कलब ने उनका ये पोस्टर वारल कर दिया है इसमें शारुक खान ब्लाक कलर के अटायर में हाथ में मशिन गन पकड़े हुए नजर आ रहे हैं इसे के साथ उनके मुँ में जलती सिगरेट भी नजर आ रही है शारुक का ये स्वाग सबको दीवाना बना रहा है और इस फैन मेट पोस्टर पर नेटिजन्स काफी अच्छे कॉमेंट्स भी कर रहे हैं दोस्तों सब ने यही कहा है कि कॉलकाता वालों ने केंखान पर अपना जो प्यार बरसाया है उसे देख कर केंखान जरूर खुश होंगे कॉलकाता वाले शारुक का एक्शन अव्तार देखने के लिए बेसबरी से इंतिज़ार कर रहे हैं पर उन्हें 2 जून 2023 तक रुखना पड़ेगा जब फिल्म रिलीज होगी वैसे शारुक के साथ फिल्म में नयंतारा नजर आने वाली है विजै सेतु पती विलन बने हैं और संजु बाबा और डिमपल गर्ल्स दिपिका का क्यामियो होने वाला है मतलब ये एक मर्टी स्टार फिल्म है वैसे जब शारुक क्विटर पर अपना हैस्टेक आस्क एसार के नाम का सेग्मेंट करेंगे जिसमें फैंस उन्हें सवाल पूस्ते हैं उसमें शारुक इस पोस्टर को लेकर भी बात कर सकते हैं और उन्हें ठाइंक्यू भी कह सकते हैं देखते हैं कि अब शारुक खान इस पोस्टर पर क्या कहते हैं तो दोस्तों आप इस फर्म के लिए कितने एक्साइडेड है बताईए हमें कॉमेंट सेक्षन में ताती वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा आज के लिए बस इतना ही मैं प्रगती मिलूंगी आपसे नेक्स वीडियो नाम होगा राज वर्धन ठाकुर पर दूसरे करेक्टर का नाम अभी तक नहीं बताए गया है पर कुछ गौर किया आपने शारुक और राज इनका कुछ न कुछ पिछले जनम का कनेक्शन है तभी तो यहां पर भी उनके नाम में राज मौजूद है और उनके इस नाम के करेक्टर कितने फेमस हो चुके हैं ये तो हम जानते ही हैं उसमें दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे, महबते, दिवाना, चलते-चलते, राजू बन गया जेंटलमेन, रोहिट शेटी के दिलवाले, हे बेबी, बादशा और रब ने बना दी जोड़ी ऐसी नौ फिल्म में शामिल हैं जिसमें राज का आइकॉनिक केरेक्टर नजर आया था, या आइकॉनिक केरेक्टर बन गया वैसे जवान में हमें दिपिका पादुकोण और संजेदत कैमियो करते हुए नजर आएंगे पर उनका केरेक्टर काफी ज्यादा इंपोर्टेंट होगा उसी के साथ साथ फिल्म में नैंतारा, सान्या मनूत्रा और फिल्म के विलन विजय से तुफती भी नजर आने वाले है साथ फिल्मेकर एटलिक कुमार फिल्म के लिए जीत तोड मेहनत कर रहे हैं क्योंकि ये एक पैन इंडिया फिल्म है तो दो एकते हैं कि 2023 में ये जवान क्या धमाका करता है साथ ही जाते जाते आप बताइए अपनी राय हमें कॉमेंट सेक्शन में और वीडियो को कर दीजे लाइक और शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल ना भूले और मुझे यानि शूदी को दीजे जाए दिपिका पादुकोड और शारुखा ने यश्राज फिल्म्स की एक्शन एंटर्टीनर पठान के टैटल ट्रैक जुमे जो पठान में एक साथ के रखते हुए दुनिया में तूफान ला दिया अब ये जोड़ी एटली के जवान के लिए एक और मैसी नम्मर के लिए फिर से मिल रही है जहाँ दिपिका पादुकोड एक क्या में हो लेकिन महत्पून भूमिका में दिखाई देने के लिए तैयार है एटली 20 अप्रेल तक अपनी बहुत प्रतिक्षित मसाला फिल्म की शूटिंग पूरी कर लेंगे फिल्म की शूटिंग 5 अप्रेल तक पूरी हो जाएगी केवल दो गानों की शूटिंग अभी बाकी है जहां एक तरफ शारुक खान और नैंतारा के साथ शूट किया जाने वाला एक रोमैंटिक नंबर है वही दूसरा देपिका और शारुक की मौजूदगी वाला एक ट्रैक है देपिका पादुकोड और शारुक खान पहले ही पठान के टाइटल ट्रैक जूमे जो पठान के साथ चार्ट बस्टर पर हिट हो चुके है फिल्म का दूसरा मैसी ट्रैक बेशर्म रंग था जोहां देपिका पादुकोड के बदले अवतार ने इंटरनेट तोड़ दिया था जवान फिल्म का मैसी धमाकेदार नंबर इस साल उनका तीसरा गुरूवी गाना होगा और फैन्स पहले से ही उनकी केमेस्ट्री को फिर से देखने के लिए बहुत ज्यादा उत्सुक है फिल्म का संगीत अनिरुद्ध रवीचंदर द्वारा दिया गया है और अन्ने डीटेल्स गुपत रखे गए है शारुक खान पहले साथ अप्रेल को नेंधारा के साथ रोमेंटिक ट्रैक शूट करेंगे फिर दीपिका पादुकोन के साथ गाने की शूटिंग करेंगे कथित तोर पर दीपिका पादुकोन फिल्म में शारुक खान की पत्नी की भूमिका निभाती है जिसे मार दिया जाता है और अभिनेता अपनी पत्नी की मौत का बदला लेने के लिए एक मिशन पर निकल जाता है शारुक खान फिल्म में दोहरी भूमिका निभा रहे हैं जहां उन्होंने पिता और पुत्र की भूमिका निभाई है फिल्म ओम शांती ओम, चैन्नेई एक्सप्रेस, हैपी निउयर और पठान के बाद शारुक खान और दिपिका पादुकोन की साथ में ये पाचवे फिल्म होगी व्यूज की बाद करें तो पठान फिल्म के बेशरम रंग ने ये श्राज फिल्म के आधिकारिक यूट्यूब चैनल पर 391 मिलियन से अधिक व्यूज बटो रहे हैं जबकि जूमे जो पठान ने 422 मिलियन व्यूज हासल किये हैं जवान शारुक खान अंतारा और विजय सेतुपती के साथ दीपिका पादुकोन एक विशेश भूमिका में हैं दो जून 2030 को स्क्रीन पर हिट होने के लिए पूरी तरह से तयार है आप को अंग के लिए कितने एक्साइटेड है मैं फड़ा फ़र्स बताईए कॉमेंट सेक्शन में और जाते जाते इस वाले वीडियो को कर दीजे लाइक और शेर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलिया और मुझे यानिशूती को दीजे जाज़त नमस्क कि शरीर को पिखला दे वहां से को चंदीगर में गए जहां उन्होंने ट्रेनिंग और फिर वो निकले अपने नय सफर पर सियाचिन ग्लेशर चड़ने से पहले मनोहर पाटिल ने अपने परिवार को कॉल किया और कहा कि आज वो ग्लेशर चड़ने वाले है फिर कुछ दिन पर उनका कॉल नहीं आया फिर 16 जुलाई को शाम आठ वजे उनके यूनिट से उनके परिवार को कॉल किया गया कि मनोहर पाटिल को इंजूरी हो गई और उनने अस्पताल में एड्मिट किया गया है फिर कुछ दिन बीद गया फिर से उनके यूनिट को कॉल गया और कहा गय आया कि उनकी हालाक बड़ी नाजुक है और उनने दिली के एक हॉस्पिटल में एड्मिट किया गया है उनका परिभार रोने लगा आर्मी द्वार उनके परिवार को ये भी बताया कि उनके परिवार मेसे कोई भी दो लोग दिली जा सकते हैं बिली पोहचने के बा достake कि मनो मनोहर पाटिल को खोश नहीं आया। उसके अगले दिन बाद उन्हें एक खोश आया। उनकी एक हालें बड़ी नाज़ुप थी। वो कुछ नहीं पा रहे थे। ना हिल पा रहे थे। ना डूल पा रहे थे। उनका परिवार सिर्थ भावार को प्राथना कर रहा था। फिर अगले दिन मनोहर पाटिल की शरीक सुकरने लगी और उनकी सासे बहुत तेज होने लगी और देखते ही देखते मनोहर पाटिल ने इस देश को छोड़ दिया तो ऐसी ही एक वीव जवान की स्टोरी हो सकती है हमारी शारुखान स्टारर जवान जाते जाते आपके लिए कब शुरू होगी शारुखान और नयंतारा के गाने की शूटिंग या दिपिका पादुकों देंगी शारुख और नयंतारा का साथ दोस्तों साउथ फिल्म मेकर इटली कुमार और हमारे शारुखान अपनी फिल्म जवान के लिए जी तोड महनत कर रहे हैं ये फिल्म 2023 की तो रहा है कि परम का पहला गाना शूट होने वाला है गाने को कंपोज करेंगे फेमस कम्पोज अनिरुद अप्रेल के पहले हफते में गाने की शूटिंग होगी वो भी मुंबई में वैसर परम Springs के लिए वैसे पठान के बाद शारुक खान जवान में इतने बीजी हो गए है कि अब उनकी एक ध्रक देखने के लिए उनके फैन्स तरस रहे हैं वैसे हम जल्द ही शारुक खान को फिल्म के जवदस गानों में देखने वाले हैं और जहां तक अपरेल के पहले हफते में पहला गाना तो उसकी जल्द हमें जल्द ही देखने को मिलेगी इतना ही नहीं बलकि परम का दूसरा गाना शूट होगा जिसमें हमें दिपिका पादुकोन नजर आने बाली है यानि कि दिपिका पादुकोन इस परम में क्यामियो करते हुए नजर आने बाली है कहा जाता है कि ये गाना पंदरा अप्रेल तक रिकॉर्ड हो सकता है वैसे बेशरम रंग गाने को लेकर जो पवाल हुआ था उसे ध्यान में रखते हुए इटली कुमार पुहती सावधानी से गाने को शूट करना चाहते हैं जेखते हैं कि इटली और शारुक का डूओ क्या कमाल करता है अगर रिलीस के लिए बस इतना ही मैं प्रगती मिलूँगी आपसे नेक्स वीडियो में सेफ रहिए मसको आते रहिए बाबार नाटो सेना उसे ढूण रही थी तबी सेना को ये इन्फॉर्मेशन मिली कि 25 से 30 गाडियों का एक काफिला उस गाओं की तरफ देखा गया है सेना हेलिकॉप्टर से बंबारी करने लगी आदी से जादा गाडियां बंबारी में उड़ गई और जितने बच्चे लोग थे वो गाओं की गलियों में तरबतर भागने लगे विद्रोहियों ने एक छोटे से पाइप में छुपे गदाफी को बाहर आने की नसीहत दी उसे कहा गया कि सेना उस पर हमला नहीं करेगी अगर वो सरेंडर कर देगा जैसे ही गदाफी बाहर आया उसके दोनों पैरों पर विद्रोहियों ने गोली मार दी विद्रोहियों का गुस्ता बढ़ चुका था और सेना भी दूर थी ऐसे में जब तक सेना वहां पहुच पाई तब तक विद्रोहियों ने गदाफी को उसी की सोने की पिस्टॉल से गोली मार दी ऐसे ही एक्शन पैक्ड होने वाली है शारुख खान स्टारर जवान आपका इस बारे में क्या कहना है कॉमेंट सेक्शन में हमें जरूर बताईए और अब जाते जाते आपके लिए फादे की बात बाल नजर आ रहे हैं चेहरे पर बैंडिज के साथ मिस्ट्री लुक बरकरार रखा गया है और हाथ में नाइस है जिसके अंदर एसारके का एक अलग चेहरा है इसने फिल्म के लिए उमीदों को और भी बढ़ा दिया है जबकि कई प्रशंशक टीजर में उनके बैंडिज और चोटे लुक से शौक्ड हैं तो यहाँ जवान का लुक 1990 के लोग फ्रे हॉलिवड एंटी हीरो फिल्म डाक मैन के समान ही लग रहा है दोस्तों यहर 1990 की सूपर हीरो फिल्म में लियाम नीसन ने टायटैनिक एंटी हीरो की भूमे का दिभाई थी जिसे जिन्दा जलाने के बाद मृत के लिए छोड़ दिया गया था उसने अपनी व फिल्म जवान के पोस्टर के गहन विशह ने काई फान्स को तुल्ना करने के लिए फ्रेरित किया है कुछ लोग कह रहे हैं कि शारुक खान ने डाक मैन से जवान लुप की नकल की एक यूजर ने लिखा शारुक जी 1990 की डाक मैन हॉलिवड फिल्म नहीं देखी क्या दोस्त अब इस फिल्म को लेकर लेटिस्ट अपडेट ये है कि फिल्म की लीडिंग लेडी नैंतारा ने भी एक हफते के मुम्बई शड्यूल को पूरा कर लिया है। अब वो 8 मार्श को चन्नई वापस चली गई नैंतारा का जवान के लिए मुंबई शिड्डूल काफी अच्छा रहा उन्होंने इस शिड्डूल में शारुक के साथ कुछ महतुकून दृश्यों को शूट किया है जवान में शारुक खान के अलावा प्रियमणी, सान्या मनोत्र और सुनील ग्रोवर भी एहम भूमिकाओं में नजर आएंगे वहीं नेगिटिव रोल में विजए सेतुपती नजर आएंगे फिल्म का संगीत लोगप्रिय दक्षन संगीत निर्देशक अनिरुद्ध रवी चंदर ने तयार किया है शारुक खान की कंपनी रेट चिलीज एंटर्टेइन्मेंट द्वारा निर्मे जवान 2 जून 2023 को 5 भाशाओं हिंदी, तमिल, तेलगू, मल्यालम और कंणर में रिलीज होगी तो दोस्तों आपको इनके एक्षन सीन्स का कितना इंतजार है मैं फड़ा फर से बताईए कॉमेंट सेक्शन में और जाते जाते इस वाले वीडियो को कर दीजे लाइक और शेयर और चैनल को सब्स्ट्राइब करना बिलकुल भूलिए और फिलाल के लिए बढ़ चुके हैं तरसल जवान पर्म का पोस्टर अभी वारल हो रहा है जिसे खुद फैंस ने बड़ी महनत से बनाया है अपने किंख खान के लिए जी हाँ शारुक खान के कॉलकाता फैन कलब ने उनका ये पोस्टर वारल कर दिया है इसमें शारुक खान ब्लाक कलर के अटायर में हाथ में मशिन गन पकड़े हुए नजर आ रहे हैं इसे के साथ उनके मुँ में जलती सिगरेट भी नजर आ रही है शारुक का ये स्वैक सबको दीवाना बना रहा है और इस फैन मेट पोस्टर पर नेटिजन्स काफी अच्छे कॉमेंट्स की कर रहे हैं दोस्तों सबने यही कहा है कि कॉलकाता वालों ने केंखान पर अपना जो प्यार बरसाया है उसे देखकर केंखान जरूर खुश हों वैसे शारुक के साथ फिल्म में नयांतारा नजर आने वाली है विजय सेतु पती विलन बने हैं और संजु बाबा और डिमपल गर्ल्स दिपिका का क्यामियो होने वाला है मतलब ये एक मर्टी स्टार फिल्म है वैसे जब शारुक ट्विटर पर अपना हैस्टेक आस्क एस उने सवाल पूसते हैं उसमें शारुक इस पोश्टर को लेकर भी बात कर सकते हैं और उन्हें ठायंक्यू भी कह सकते हैं देखते हैं कि अब शारुक खान इस पोश्टर पर क्या कहते हैं दोस्तों आप इस पिन के लिए कितने excited हैं बताईए हमें comment section में ताथि वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा आज के लिए बस इतना ही मैं प्रगती मिलूंगी आपसे नेक्स वीडियो प्राउड फील हो ऐसा काम कर चुके हैं वहाँ पर उनसे जुड़ी हर एक छूटी खबर इंपोर्टेंट है वैसे जवान का जो पोस्टर था जिसमें पटियों में अपना चेहरा लपेटे हुए शारुक को देखकर समझ नहीं आ रहा था कि उनका किरदार किस तरका होगा पर इस सवाल का थोड़ा सा जवाब देते हुए बेकर्स ने खुलासा किया है कि शारुक खान फिल्म में डबल रूल निभाएंगे और उनके एक कैरेक्टर का न पर भी उनके नाम में राज मौझूद है और उनके इस नाम के कैरेक्टर कितने फेमस हो चुके हैं ये तो हम जानते ही हैं उसमें दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे महबते दीवाना चलते-चलते राजू बन गया जेंटलमेन रोहिच शेटी के दिलवाले हे बेबी राज का iconic character नजर आयाjust और या darling character बन गया वैसे जमान में हमें दिपिकाNew कोड़ संजेदत कैमीयो करिते हूए इम्पोरटेयक पर उन्हीं का मौर्टेन्टर रही है क्योंकि यह पेंडिया फिल्म की यह जवानने से और नहीं मोलतर हैं साउत implacary कुमार फल्म के लिए करता है साथ ही जाते जाते आप बताइए अपनी राय हमें कॉमेंट सेक्शन में और वीडियो को कर दीजे लाइक और शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल ना भूले और मुझे याली शूती को दीजे जाए दीपिका पादुकोण और शारुखा ने यश्राज फिल्म्स की एक्शन एंटर्टीनर पठान के टैटल ट्रैक जुमे जो पठान में एक साथ रखते हुए दुनिया में तूफान ला दिया अब ये जोड़ी एटली के जवान के लिए एक और मैसी नम्मर के लिए फिर से मिल रही है जहाँ दीपिका पादुकोण एक क्यामे हो लेकिन महतपून भूमिका में दिखाई देने के लिए तैयार है एटली 20 अप्रेल तक अपनी बहुत प्रतिक्षित मसाला फिल्म की शूटिंग पूरी कर लेंगे फिल्म की शूटिंग 5 अप्रेल तक पूरी हो जाएगी केवल दो गानों की शूटिंग अभी बाकी है जहां एक तरफ शारुक खान और नयंतारा के साथ शूट किया जाने वाला एक रोमैंटिक नंबर है वही दूसरा देपिका और शारुक की मौजूदगी वाला एक ट्रैक है दिपिका पादुकोड और शारुक खान पहले ही पठान के टाइटल ट्रैक जूमे जो पठान के साथ चार्ट बस्टर पर हिट हो चुके है फिल्म का दूसरा मैसी ट्रैक बेशर्म रंग था जोहां दिपिका पादुकोड के बदले अवतार ने इंटरनेट तोड़ दिया था जवान फिल्म का मैसी धमाकेदार नंबर इस साल उनका तीसरा गुरूवी गाना होगा और फैन्स पहले से ही उनकी केमेस्ट्री को फिर से देखने के लिए बहुत ज्यादा उत्सुक है फिल्म का संगीत अनिरुद्ध रवीचंदर द्वारा दिया गया है और अन्ने डीटेल्स गुपत रखे गए है शारुक खान पहले साथ अप्रेल को नेंधारा के साथ रोमेंटिक ट्रैक शूट करेंगे फिर दीपिका पादुकोन के साथ गाने की शूटिंग करेंगे कथित तोर पर दीपिका पादुकोन फिल्म में शारुक खान की पत्नी की भूमिका निभाती है जिसे मार दिया जाता है और अभिनेता अपनी पत्नी की मौत का बदला लेने के लिए एक मिशन पर निकल जाता है शारुक खान फिल्म में दोहरी भूमिका निभा रहे हैं जहां उन्होंने पिता और पुत्र की भूमिका निभाई है फिल्म ओम शांती ओम, चैन्नेई एक्सप्रेस, हैपी निउयर और पठान के बाल शारुक खान और दिपिका पादुकोण की साथ में ये पाचवे फिल्म होगी व्यूज की बात करें तो पठान फिल्म के बेशरम रंग ने ये श्राज फिल्म के आधिकारिक यूट्यूब चैनल पर 391 मिलियन से अधिक व्यूज बटो रहे हैं जबकि जूमे जो पठान ने 422 मिलियन व्यूज हासिल किये हैं जवान शारुक खान नेंतारा और विजय सेतुपती के साथ दीपिका पादुकोण एक विशेश भूमिका में हैं दो जून दो हजार तेज को स्क्रीन पर हिट होने के लिए पूरी तरह से तयार है आप पिल्म के लिए कितने एक्साइटेड हैं मैं फड़ा फड़ से बताईए कॉमेंट सेक्शन में और जाते जाते इस वाले वीडियो को कर दीजे लाइक और शेर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल न भूले हैं और मुझे यानि शूति को दीजे इचाज़त नमस्कार उन में देजभक्ती कूट कूट कर भरी थी जब वह गाम लॉटते थे तो वहां के बच्चों के साथ वह बाते करते खेलते उन्हें भारती सेना के बारे में कहानिया सुनाते वहां से लोटने के बाद उनकी पूस्टिंग होई सियाचन ग्लीशेस में यह वही ग्लीशेस जहां टंपरेचर माइनस में जाता है ऐसी कपकपाती थंड की शरीर को पिगला दे वहां से को चंदीगर में गए जहां उन्होंने ट्रेनिंग और फिर वह निकले अपने नए स सियाचन ग्लीशेस चड़ने से पहले मनोहार पांटिल ने अपने परिवार को कॉल किया और कहा कि आज वह ग्लीशेस चड़ने वाले हैं फिर कुछ दिन बीट गया उनका फ्रसे कॉल आया और उन्होंने कहा कि वह बहुत खोश है क्योंकि वह पोस्ट के बढ़े करीब हैं और शाइब उतनी उचाईएं पर पहुचने के बाद नेटवर्क ना मिले, इसलिए वो आज ही सब बात करने मले है। कुछ दिन और बीद गए पर उनका कॉल नहीं आया। फिर 16 जुलाई को शाम आड वजे उनकी यूनिट से उनके परिवार को कॉल किया गया कि मनोहर पाटिल को इंज़ुरी हो गई और उनके अस्पताल में एड मिट किया गया है। फिर कुछ दिन बीद गए, फिर से उनकी यूनिट का कॉल गया और कहा गया कि उनकी हालग बड़ी नाजूक है और उनके डिल्ली के एक हॉस्पिटल में एड मिट किया गया है। उनका परिवार रोने लगा, आलमी द्वारा उनके परिवार को लिए भी बताया कि उनके परिवार में से कोई भी दो लुग दिल्ली जा सकते हैं, दिल्ली पहुचने के बाद उन्हें पता चला कि मनुहर पाटिल की ब्रेइन सरजनी हुई है और वो भी बेहोश है, बीज दि सिर्फ भवान को प्राथना कर रहा था, फिर उसके अगले दिन मनुहर पाटिल की शरीर सुकरने लगी और उनकी सासे बहुत तेज होने लगी, और देखते ही देखते मनुहर पाटिल ने इस देश को छोड़ दिया, तो ऐसी ही एक वीर जवान की स्टोरी हो सकती है, हमारी शारुखान स्टार जवान, जाते जाते आपके लिए गुड नीज है, अगर आप भी सिनिमा की दुनिया से जुड़ना चाहते हैं, और हमारे साथ काम करना चाहते हैं, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिये हुए जाब लिक पर क्लिक करें, और इस अपोर्चिनिटी का कब शुरू होगी शारुखान और नयंतारा के गाने की शूटिंग, या दिपिका पादुकों देंगी शारुख और नयंतारा का साथ, दोस्तों साउथ फिल्म मेकर इटली कुमार और हमारे शारुखान अपनी फिल्म जवान के लिए जीत तोड महनत कर रहे हैं, ये फिल्म 2020 की मोस्त अविटिट फिल्मों में शामिल है, इस हाई बजट फिल्म में शारुख के साथ, नयंतारा, विजैसे तुपती जैसे माहिर आप्टर्स भी नजर आएंगे अब इस फिल्म को लेकर ये बताया जा रहा है कि फिल्म का पहला गाना शूट होने वाला है, इस गाने को कंपोज करेंगे फेमस कंपोजर अनिरुद, अप्रेल के पहले हफते में गाने की शूटिंग होगी वो भी मुंबई में, वैसे फिल्म के लिए अप्रेल महिना वैसे पठान के बाद शारुख खान जवान में इतने बीजी हो गए है कि अब उनकी एक जल्दी देखने के लिए उनके फैन्स तरस रहे हैं वैसे हम जल्दी शारुख खान को पन के जवदस गानों में देखने वाले हैं और जहां तक अप्रेल के पहले हफते में पहला गाना शूट होगा तो उसकी झलख हमें जल्दी देखने को मिलेगी कितना ही नहीं बलकि फ़र्म का दूसरा गाना शूट होगा जिसमें हमें तिपिका पादुकौन नजर आने वाली है उसे ध्यान में रखते हुए इटली कुमार बहुती सावधानी से गाने को शूट करना चाहते हैं देखते हैं कि इटली और शारुक का डूओ क्या कमाल करता है अगर रिलीस की बात की जाए तो ये फिल्म 2 जून 2023 को रिलीस होगी तो आप इस फिल्म के लिए कितने एक्साइड़ है बताईए हमें कॉमेंट सेक्षन में साथ ही वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा आज के लिए बस इतना ही मैट रगती मिलूंगी आपसे नेक्स वीडियो में सेफ रहिए वो गाउं की गलियों में तरबतर भागने लगे विड्रोहियों ने एक छोटे से पाइप में छुपे गदाफी को बाहर आने की नसीहत दी उसे कहा गया कि सेना उस पर हमला नहीं करेगी अगर वो सरेंडर कर देगा जैसे ही गदाफी बाहर आया उसके दोनों पैरों पर विड्रोहियों ने गोली मार दी विड्रोहियों का गुस्ता बढ़ चुका था और सेना भी दूर थी ऐसे में जब तक सेना वहां पहुच पाई तब तक विद्रोहियों ने गदाफी को उसी की सोने की पिस्टॉल से गोली मार दी ऐसे ही एक्शन पैक्ड होने वाली है शारुप खान स्टारर जवान आपका इस बार में क्या कहना है कॉमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताईए और अब जाते जाते आपके लिए फादे की बात और मुझे यानि शूती को दीजे तब तक के लिए जाठा गया था अब अपकबिंग फिल्म का एक नया पोस्टर सोशल मीडिया पर लीग हो गया है इसमें शारुक खान के लंबे बाल नजर आ रहे हैं चेहरे पर बैंडिज के साथ मिस्टरी लुक बरकरार रखा गया है और हाथ में नाइफ है जिसके अंदर S.R.K का एक अलग चेहरा है इसमें फिल्म के लिए उमीदों को और भी बढ़ा दिया है जबकि कई प्रशंशा कीजर में उनके बैंडिज और चोटे लुक से शौक्ड हैं तो यहाँ जवान का लुक 1990 के लोगफ्रे हॉलिवड एंटी हीरो फिल्म डार्क मैन के समान ही लग रहा है दोस्तो यहर 1990 की सूपर हीरो फिल्म लियाम निसन ने टाइटैनिक एंटी हीरो की भूमे का निभाई थी जिसे जिन्दा जलाने के बाद मृत के लिए छोड़ दिया गया था उसने अपनी विकृत पचा को छिपाने के लिए खुद को पटियों में लपेट लिया और उन लोगों से बदला लेने के लिए लोट आया जिन्हों ने उसे मारने की कोशिश की थी बैंड़ लुक और फिल्म जवान के पोस्टर के गहन विशह ने काई फान्स को तुलना करने के लिए फ्रेरित किया है कुछ लोग कह रहे हैं कि शारुक खान ने डाक मैं से जवान लुक की नकल की एक यूजर में लिखा शारुक जी 1990 की डाक मैं हॉलिवूड फिल्म नहीं देखी क्या दोस्तों आप बताइए कि आपका इस बार में क्या कहना है और आप फिल्म के लिए कितने एक्साइटेड है अपने डबल रोल में इंटेंस चे सीक्विंस के साथ जवान की शूटिंग खत्म करेंगे और अब इस फिल्म को लेकर लेटेस्ट अपडेट ये है कि फिल्म की लीडिंग लेडी नैंतारा ने भी एक हफते के मुंबई शेड्यूल को पूरा कर लिया है नैंतारा ने जवान का नौ दिन का लंबा शेड्यूल पूरा कर लिया है और अब वो 8 मार्श को चन्नी वापस चली गए नैंतारा का जवान के लिए मुंबई शेड्यूल काफी अच्छा रहा उन्होंने इस शेड्यूल में शेड्यूल में शारुक के साथ कुछ मतुपून द्रिश्यों को शूट किया है जबकि कुछ की शूटिंग राजस्थान में ही जाएगी हलाकि मेकर्स ने अभी इसके लिए डेट्स लॉक नहीं किये हैं कुछ सीन्स ऐसे हैं जो निश्चेत रूप से लोगों की जिग्यासा को बढ़ा देंगे जवान में शारुक खान के अलावा प्रिया मनी, सान्या मनोत्रा और सुनील ग्रोवर भी एहम भूमिकाओं में नजर आएंगे वही नेगिटिव रोल में विजए से तुपती नजर आएंगे फिल्म का संगीत लोगप्रिय दक्षन संगीत निर्देशक अनिरुद्ध रवी चन्नर ने तयार किया है शारुखान की कंपनी रेट चिलीज एंटर्टेन्मेंट द्वारा निर्मे जवान 2 जून 2023 को पांच भाशाओं हिंदी, तमिल, तेल्गू, मल्यालम और कन्नर में रिलीज होगी तो दोस्तों आपको इनके एक्शन सीन्स का कितना इंतजार है मैं फड़ा फ़र से बताईए कॉमेंट सेक्शन में और जाते जाते इस वाले वीडियो को कर दीजे लाइक और शेयर और चैनल को सब्स्ट्राइब करना बिलकुल भूलिए और फिलार के लिए बढ़ चुके ह इसमिल शारुक खान ब्लाक कलर के अटायर में हाथ में मशिन गन पकड़े हुए नजर आ रहे हैं इसे के साथ उनके मुँ में जलती सिगरेट भी नजर आ रही है शारुक का ये स्वाक सबको दीवाना बना रहा है और इस पैन मेट पोस्टर पर नेटिजन्स काफी अच्छ करने के लिए बेसबरी से इंतिजार कर रहे हैं पर उन्हें 2 जून 2023 तक रुखना पड़ेगा जब फिल्म रिलीज होगी वैसे शारुक के साथ पल्म में नयांतारा नजर आने वाली है विजय सेतु पती विलन बने हैं और संजु बाबा और डिमपल गर्स दिपिका का क्या कामियों होने वाला है मतलब ये एक मर्टी स्टार फिल्म है वैसे जब शारुक ट्विटर पर अपना हैस्टेक आस्क एसार के नाम का सेग्मेंट करेंगे जिसमें फैंस उन्हें सवाल पूस्ते हैं उसमें शारुक इस पोस्टर को लेकर भी बात कर सकते हैं और उन्हें ठा नहीं मैं प्रगृति मिलूंगी आपसे नेक्स वीडियो प्राउट फील हो ऐसा काम कर चुके हैं वहाँ पर उनसे जुड़ी हर एक छूटी खबर इंपोर्टेंट है वैसे जवान का जो पोस्टर था जिसमें पटियों में अपना चेहरा लपेटे हुए शारुक को देखकर समझ नहीं आ रहा था कि उनका किरदार किस तरका होगा पर इस सवाल का थोड़ा सा जवाब देते हुए बेकर्स ने खुलासा किया है कि शारुक खा अपने शारुक और राज इनका कुछ न कुछ फिछले जनम का कनेक्शन है तभी तो यहां पर भी उनके नाम में राज मौजूद है और उनके इस नाम के करेक्टर कितने फेमस हो चुके हैं ये तो हम जानते ही हैं उसमें दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे महबते दिवा चलते चलते राजू बन गया जेंटलमेन रोहिच शेटी की दिलवाले है बेबी बादशा और रब ने बना दी जोड़ी ऐसी नौ फिल्म में शामिल है जिसमें राज का इकॉनिक करेक्टर नजर आया या आइकॉनिक करेक्टर बन गया वैसे जवान में हमें दिपिका साथी भी नजर आने वाले हैं साउथ फिल्मेकर एटली कुमार फिल्म के लिए जीत तोड महनद कर रहे हैं क्योंकि ये एक पैन इंडिया फिल्म है तो एक्टे हैं कि 2023 में ये जवान क्या धमाका करता है साथी जाते जाते आप बताईए अपनी राय हमें कॉमेंट सेक्शन में और वीडियो को कर दीजे लाइक और शियर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूले और मुझे यानि शूती को दीजे जाए दिपिका पादुकोड और शारुका ने ये श्राज फिल्म्स की एक्शन एंटर्टीनर पठान के टैटल ट्रैक जुमेजो पठ में एक साथ रखते हुए दुनिया में तूफान ला दिया अब ये जोड़ी एटली के जवान के लिए एक और मैसी नम्मर के लिए फिर से मिल रही है जहां दिपिका पादुकोड एक क्यामियो लेकिन महतपून भूमिका में दिखाई देने के लिए तैयार है एटली 20 अप नम्मर है वही दूसरा देपिका और शारुक की मौजूदीगी वाला एक ट्रैक है दिपिका पादुकोड और शारुक खान पहले ही पतान के टाइटल ट्रैक जुमे जो पतान के साथ चार्ट बस्टर पर हिट हो चुके हैं फिल्म का दूसरा मैसी ट्रैक बेशर्म रंग थ जहां दीपिका पादुकोन के बदले अवतार ने इंटरनेट तोड़ दिया था जवान फिल्म का मैसी दमाकेदार नंबर इस साल उनका तीसरा गुरूवी गाना होगा और फैंस पहले से ही उनकी केमेस्ट्री को फिर से देखने के लिए बहुत ज्यादा उत्सुक है फिल्म का संगीत अनिरुद्ध रवी चंदर द्वारा दिया गया है और अन्ने डीटेल्स गुप्त रखे गए है शारुक खान टहले साथ अप्रेल को नेंधारा के साथ रोमेंटिक ट्रैक शूट करेंगे फिर दीपिका पादुकोन के साथ गाने की शूटिंग करेंगे कथित तोर पर दीपिका पादुकोन फिल्म में शारुक खान की पत्नी की भूमिका निभाती है जिसे मार दिया जाता है और अभिनेता अपनी पत्नी की मौत का बदला लेने के लिए एक मिशन पर निकल जाता है शारुक खान फिल्म में दोहरी भूमिका निभा रहे हैं जहां उन्होंने पिता और पुत्र की भूमिका निभाई है फिल्म ओम शांती ओम, चैन्नेई एक्स्प्रेस, हैपी न्यू यर और पठान के बाद शारुक खान और दिपिका पादुकोण की साथ में ये पाचवे फिल्म होगी व्यूज की बात करें तो पठान फिल्म के बेशरम रंग ने ये अश्राज फिल्म के आधिकारिक यूट्यूब चैनल पर 391 मिलियन से अधिक व्यूज बटो रहे हैं जबकि जुमे जो पठान ने 422 मिलियन व्यूज हासल किये है जवान शारुका नेंतारा और विजय सेतुपती के साथ दीपिका पादुकोण एक विशेश भूमिका में है 2 जून 2030 को स्क्रीन पर हिट होने के लिए पूरी तरह से तयार है आप फिल्म के लिए कितने एक्साइटेड है मैं फड़ा फ़र्स बताईए कॉमेंट सेक्शन में और जाते जाते इस वारे वीडियो को कर दीजे लाइक और शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल न भूले के बाद उनकी पोस्टिंग होई सियाचन ग्लेशेज में यह वही ग्लेशेर जहां टमपरेचर माइनस में जाता है ऐसी कपकपाती थंड की शरीर को पिद्ला दे वहां से को चंदीगर में गए जहां उनोंने ट्रेनिंग और फिर वो निकले अपने नए सफर पर सियाचन ग पार्टिल ने अपने परिवार को कॉल किया और कहा कि आज वो ग्लेशेर चड़ने वाले है फिर कुछ दिन बीट गया उनका फिर से कॉल आया और उन्होंने कहा कि वह बहुत खोश है क्योंकि वह पोस्ट के बड़े करीब है और उतनी उचाई पर पहुचने के बाद नेट किया गया है फिर कुछ दिन बीट गया फिर से उनकी यूनित का कॉल गया और कहा गया कि उनकी हालत बड़ी नाजुक है और उन्हें दिल्ली के एक हॉस्पिटल में एडमिट किया गया है उनका परिवार रोने लगा आर्मी द्वारा उनके परिवार को ये भी बताया गया क कि उनके परिवार में से कोई भी दो लुग दिल्ली जा सकते हैं दिल्ली पहुचने के बाद उन्हें पता चला कि मनुहर पाटिल की ब्रेन सर्जरी हुई है और वो भी बेहोश है बीस दिन बीद कर और मनुहर पाटिल को खोश नहीं आया उसके अगले दिन बाद उन्हें एक और उनकी सासे बहुत तेज होने लगी और देखते ही देखते मनुहर पाटिल ने इस बेश को छोड़ दिया तो ऐसी ही एक वीर जवान की स्टोरी हो सकती है हमारी शारुखान स्टार जवान जाते जाते आपके लिए गुड नीज है अगर आप भी सिनिमा के दुनिया से ज और नयंतारा के गाने की शूटिंग या दिपिका पादु को उन देंगी शारुख और नयंतारा का साथ दोस्तों साउथ फिल्म मेकर इटली कुमार और हमारे शारुख खान अपनी फिल्म जवान के लिए जी तोड मेहनत कर रहे हैं ये फिल्म 2023 की मोस्ट अविटिट फिल् अनिरुद अप्रेल के पहले हफते में गाने की शूटिंग होगी वो भी मुंबई में वैसे फिल्म के लिए अप्रेल महिना बहुती जादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस महिने में फिल्म के दो गाने शूट हो जाएंगे इटली कुमार का ये प्लान है कि ये दोनु ही गाने सूपर हिट होने चाहिए जिसके ओपर फिल्म का सक्सेस डिपेंड करता है और वो चाहते हैं कि गाने को लेकर कोई कोंट्रोवर्सी ना हो वैसे पठान के बाद शारुख खान जवान में इतने बीजी हो गया है कि अब उनकी एक धलक देखने के लिए उनके फैंस तर रहे हैं वैसे हम जल्दी शारुख खान को फिल्म के जवदस गानों में देखने वाले हैं और जहां तक अपरेल के पहले हफते में पहला गाना शूट होगा तो उसकी जलक हमें जल्दी देखने को मिलेगी इतना ही नहीं बलकि फिल्म का दूसरा गाना शूट होगा जिसमे तिपिका पादू कौन नजर आने वाली है यानि तिपिका पादू कौन इस फिल्म में क्यामियों करते हुए नजर आने वाली है कहा जाता है कि ये गाना 15 अप्रेल तक रिकॉर्ड हो सकता है वैसे बेशरम रंग गाने को लेकर जो बवाल हुआ था उसे ध्यान में रखते हुए इटली कमार बहुती सावधानी से गाने को शूट करना चाहते हैं देखते हैं कि इटली और शारुक का डूओ क्या कमाल करता है अगर रिलीस की बात की जाए तो ये फिल्म 2 जून 2023 को रिलीस होगी तो आप इस फिल्म के लिए कितने एकसाइड़ है बताईए हमें कॉमेंट सेक्षन में साथ ही वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा आज के लिए बस इतना ही मैट रगती मिलूंगी आपसे नेक्स वीडियो में नाटो सेना उसे ढूंड रही थी तभी सेना को ये इन्फॉर्मेशन मिली कि 25 से 30 गाडियों का एक काफिला उस गाओं की तरफ देखा गया है सेना हेलिकॉप्टर से बंबारी करने लगी आदी से जादा गाडियां बंबारी में उड़ गई और जितने बच्चे लोग थे वो गाओं की गलियों में तरबतर भागने लगे विद्रोहियों ने एक छोटे से पाइप में छुपे गदाफी को बाहर आने की नसीहत दी उसे कहा गया कि सेना उस पर हमला नहीं करेगी अगर वो सरेंडर कर देगा जैसे ही गदाफी बाहर आया उसके दोनों पैरों पर विद्रोहियों ने गोली मार दी विद्रोहियों का गुस्ता बढ़ चुका था और सेना भी दूर थी ऐसे में जब तक सेना वहां पहुच पाई तब तक विद्रोहियों ने गदाफी को उसी की सोने की पिस्टॉल से गोली मार दी ऐसे ही एक्शन पैक्ड होने वाली है शारुख खान स्टारर जवान आपका इस बार में क्या कहना है कॉमेंट सेक्शन में हमें जरूर बताईए और अब जाते जाते आपके लिए फादे की बात और मुझे यानि शूती को दीजे तब तक के लिए जाखा गया था अब अपकमिंग फिल्म का एक नया पोस्ट सोशल मीडिया पर लीख हो गया है इसमें शारुख खान के लंबे बाल नजर आ रहे हैं चेहरे पर बैंडिज के साथ मिस्ट्री लुक बरकरार रखा गया है और हाप में नाइज है जिसके अंदर S.R.K का एक अलग चेहरा है इसमें फिल्म के लिए उमीदों को और भी बढ़ा दिया है जबकि कई प्रशंश कीजर में उनके बैंडिज और चोटे लुक से शौक रहे हैं तो यहां जवान का लुक 1990 के लोग प्रे हॉलिवड एंटी हीरो फिल्म डाक मैन के समान ही लग रहा है दोस्तों यहर 1990 की सूपर हीरो फिल्म में लियाम नीसन ने टाइटैनिक एंटी हीरो की भूमे का निभाई थी जिसे जिन्दा जलाने के बाद मृत के लिए छोड़ दिया गया था उसने अपनी विक्रित वचा को छिपाने के लिए खुद को पटियों में लपेट लिया और उन लोगों से बदला लेने के लिए लोट आया जिन्हों ने उसे मारने की कोशिश की थी बेंड़ लोक और फिल्म जवान के पोस्टर के गहन विशह ने काई फान्स को तुलना करने के लिए फिरित किया है कुछ लोग कह रहे हैं कि शारुक खान ने डार्क मैं से जवान लोक की नकल की एक यूजर ने लिखा शारुक जी 1990 की डार्क मैं हॉलिवोड फिल्म नहीं देखी क्या दोस्तों आप बताइए कि आपका इस बार में क्या कहना है और आप फिल्म के लिए कि इतना एक्साइटेड है अपने डबल रोल में इंटेंस चे सीक्विंस के साथ जवान की शूटिंग खत्म करेंगे और अब इस फिल्म को लेकर लेटेस्ट अफडेट यह है कि फिल्म की लीडिंग लेडी नैंतारा ने भी एक हफते के मुंबई शिड्यूल को पूरा कर लिया है नैंतारा ने जवान का नौ दिन का लंबा शिड्यूल पूरा कर लिया है और अब वो आठ मार्श को चिन्नई वापस चले गए नैंतारा का जवान के लिए मुंबई शिड्डूल काफी अच्छा रहा उन्होंने इस शिड्डूल में शारुक के साथ कुछ मतपून द्रिश्यों को शूट किया है जबकि कुछ की शूटिंग राजस्थान में ही जाएगी हलाकि मेकर्स ने अभी इसके लिए डेट्स लॉक नहीं किये है कुछ सीन्स ऐसे हैं जो निश्चेत रूप से लोगों की जग्यासा को बढ़ा देंगे जवान में शारुक खान के अलावा प्रिया मणी, सान्या मनोत्रा और सुनील ग्रोवर भी एहम भूमिकाओं में नज़र आएंगे वही नेकिटिव रोल में विज़े से तुपती नज़र आएंगे फिल्म का संगीत लोगप्रिय दक्षन संगीत निर्देशक अनिरुद्ध रवी चन्नर ने तयार किया है शारुक खान की कंपनी रेट चिलीज एंटर्टेंडमेंट द्वारा निर्मे जवान दो जून दोहजार तेस को पांच भाशाओं हिंदी, तमिल, तेलगू, मल्यालम और कंणर में रिलीज होगी तो दोस्तों आपको इनके एक्शन सीन्स का कितना इंतजार है ने फड़ा फरसे बताईए कॉमेंट सेक्शन में और जाते जाते इस वाले वीडियो को कर दीजे लाइक और शेयर और चैनल को सब्स्ट्राइब करना बिल्कुल भूलिए और फिलाल के लिए बढ़ चुके हैं तरसल जवान पर्म का पोस्टर अभी वारल हो रहा है जिसे खुद फैंस ने बड़ी महनत से बनाया है अपने केंखान के लिए जी हाँ शारुक खान के कॉलकटा फैन कलब ने उनका ये पोस्टर वारल कर दिया है इसमें शारुक खान ब्लाक कलर के अटायर में हाथ में मशिन गन पकड़े हुए नजर आ रहे हैं इसे के साथ उनके मुँ में जलती सिगरेट भी नजर आ रही है शारुक का ये स्वैक सबको दीवाना बना रहा है और इस फैन मेट पोस्टर पर नेटिजन्स काफी अच्छे कॉमेंट्स ही कर रहे हैं दोस्तों सब ने यही कहा है कि कॉलकता वालों ने केंखान पर अपना जो प्यार बरसाया है उसे देख कर केंखान जरूर खुश होंगे कॉलकता वाले शारुक का एक्शन अफ़तार देखने के लिए बेसबरी से इंतिज़ार कर रहे हैं पर उन्हें 2 जून 2023 तक रुखना पड़ेगा जब फिल्म रिलीस होगी वैसे शारुक के साथ फिल्म में नयांतारा नजर आने वाली है विजय सेतु पती विलन बने हैं और संजु बाबा और डिमपल गर्स दिपिका का क्यामियो होने वाला है मतलब ये एक मर्टी स्टार फिल्म है वैसे जब शारुक ट्विटर पर अपना हैस्टेक आस्क एसार के नाम का सेग्मेंट करेंगे जिसमें फैंस उन्हें सवाल पूसते हैं उसमें शारुक इस पोस्टर को लेकर भी बात कर सकते हैं और उन्हें ठाइंक्यू भी कह सकते हैं देखते हैं कि अब शारुक खान इस पोस्टर पर क्या कहते हैं तो दोस्तों आप इस परम के लिए कितने एक्साइटेड है बताईए हमें कॉमेंट सेक्षन में ताथी वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा आज के लिए बस इतना ही मैं प्रगती मिलूंगी आपसे नेक्स वीडियो प्राउट फील हो ऐसा काम कर चुके हैं वहाँ पर उनसे जुडी हर एक छूटी खबर इंपोर्टन्ट है वैसे जवान का जो पोस्टर था जिसमें पटियों में अपना चेहरा लपेटे हुए शारुक को देखकर समझ नहीं आ रहा था कि उनका किरदार किस तरका होगा पर इस सवाल का थोड़ा सा जवाब देते हुए बेकर्स ने खुलासा किया है कि शारुक खान फिल्म में डबल रूल निभाएंगे और उनके एक कैरेक्टर का नाम होगा राजवर्धन ठाकुर पर दूसरे कैरेक्टर का नाम अभी तक नहीं बताये गया है पर कुछ गौर किया अपने शारुक और राज इनका कुछ न कुछ पिछले जनम का कनेक्शन है तबी तो यहाँ पर भी उनके नाम में राज मौजूद है और उनके इस नाम के कैरेक्टर कितने फेमस हो चुके हैं ये तो हम जानते ही हैं उसमें दिलवाले दुलनिया ले ज कामिल है जिसमें राज का इकॉनिक केरेक्टर नजर आया था या आइकॉनिक केरेक्टर बन गया वैसे जवान में हमें दिपिका पादुकोण और संजेदत कैमियो करते हुए नजर आएंगे पर उनका कैरेक्टर काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होगा उसी के साथ साथ फ जवान क्या धमाका करता है साथ ही जाते जाते आप बताइए अपनी राय हमें कॉमेंट सेक्शन में और वीडियो को कर दीजे लाइक और शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल ना भूले और मुझे यानि शूती को दीजे जा दिपिका पादुकोण और शारुक के लिए फिर से मिल रही है जहां दिपिका पादुकोण एक क्यामियो लेकिन महत्पून भूमिका में दिखाई देने के लिए तैयार है एटली 20 अप्रेल तक अपनी बहुत प्रतिक्षित मसाला फिल्म की शूटिंग पूरी कर लेंगे फिल्म की शूटिंग 5 अप्रेल तक एक ट्रैक है दिपिका पादुकोण और शारुक खान पहले ही पठान के टाइटल ट्रैक जूमे जो पठान के साथ चार्ट बस्टर पर हिट हो चुके है फिल्म का दूसरा मैसी ट्रैक बेशर्म रंग था जहां दिपिका पादुकोण के बदले अवतार ने इंटरनेट तो पार ने डीटेल्स गुप्त रखे गए है शारुक खान पहले साथ अप्रेल को नेंधारा के साथ रोमेंटिक ट्रैक शूट करेंगे फिर दिपिका पादुकोण के साथ गाने की शूटिंग करेंगे कथित तोर पर दिपिका पादुकोण फिल्म में शारुक खान की पत्नी की भूमिका निभाती है जिसे मार दिया जाता है और अभिनेता अपनी पत्नी की मौत का बदला लेने के लिए एक मिशन पर निकल जाता है शारुक खान फिल्म में दोहरी भूमिका निभा रहे हैं जहां उन्हों पिता और पुत्र की भूमी का निभाई है फिल्म ओम शांति ओम चैन्नेई एक्सप्रेस हैपी न्यू यर और पठान के बाद शारुक खान और दिपिका पादुकोर्ण की साथ में ये पाँचवे फिल्म होगी व्यूज की बात करें तो पठान फिल्म के बेशरम रंग ने य आधिकारिक यूट्यूब चैनल पर 391 मिलियन से अधिक व्यूज बटो रहे हैं जबकि जूमे जो पठान ने 422 मिलियन व्यूज हासिल किये हैं जवान शारुक खान नेंतारा और विजय सेतुपती के साथ दिपिका पादुकोर्ण एक विशेश भूमिका में हैं दो जून 2023 को स्क्रीन पर हिट होने के लिए पूरी तरह से तयार है आप के लिए कितने एक्साइटेड है मैं फड़ा फर्स बताईए कॉमेंट सेक्शन में और जाते जाते इस वाले वीडियो को कर दीजे लाइक और शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल न भूले और मु उनकी पोस्टिंग होई सियाचन ग्लेशियर में यह वही ग्लेशियर जहां टमप्रेचर माइनस में जाता है ऐसी कपकपाती थंड की शरीर को पिगला दे वहां से को चंदीगर में गए जहां उनोंने ट्रेनिंग और फिर वो निकले अपने नए सफर पर सियाचन ग्लेशि है क्योंकि वो पोस्ट के बड़े करीब है और उतनी उचाई पर पहुचने के बाद नेटवर्क ना मिले इसलिए वो आज ही सब बात करने भले है कुछ दिन और बीद गए पर उनका कॉल नहीं आया फिर 16 जुलाई को शाम आड़ वजे उनकी यूनिट से उनके परिवार को कॉल किया गया कि मनोहर पाटिल को इंजूरी हो गई और उन्हें अस्पताल में एड्मिट किया गया है फिर कुछ दिन बीद गए फिर से उनकी यूनिट का कॉल गया और कहा गया कि उनकी हालत बड़ी नाजुक है और उन्हें दिल्ली के एक हॉस्पिटल में एड्मिट किय उनका परिवार रोने लगा, आर्मी द्वारा उनके परिवार को ये भी बताया गया कि उनके परिवार में से कोई भी दो लुग दिल्ली जा सकते हैं, दिल्ली पहुचने के बाद उन्हें पता चला कि मनुहर पाटिल की ब्रेइन सरजनी हुई है और वो भी बेहोश है, बीज परिवार सिर्फ भवान को प्राथना कर रहा था, फिर उसके अगले दिन मनुहर पाटिल की शरीर सुकरने लगी और उनकी सासे बहुत तेज होने लगी, और देखते ही देखते मनुहर पाटिल ने इस देश को छोड़ दिया, तो ऐसी ही एक वीर जवान की स्टोरी हो सकती ह है हमारी शारुखान स्टार जवान, जाते जाते आपके लिए गुड नीज है, अगर आप भी सिनिमा की दुनिया से जुदना चाहते हैं और हमारे साथ काम करना चाहते हैं, तो देस्क्रिप्शन बॉक्स में दिये हुए जाब लिंक पर क्लिक करें और इस कुमार और हमारे शारुखान अपने फिर्म जवान के लिए जी तोड महनत कर रहे हैं, ये फिर्म 2020 की मोस्ट अविटिट फिल्मों में शामिल है, इस हाई बजट फिल्म में शारुख के साथ नयंतारा विजैसे तुपती जैसे माहिर आक्टर्स भी नजर आएंगे, अब इ वैसे फिल्म के लिए अप्रेल महिना बहुत ही जादा इंपोर्टेंट है क्योंकि इस महिने में फिल्म के दो गाने शूट हो जाएंगे, इटली कुमार का ये प्लान है कि ये दोनु ही गाने सूपर हिट होने चाहिए, जिसके उपर फिल्म का सकस्स डिपेंड करता है, और जल्दी शारुख खान को फिल्म के जवतस गानों में देखने वाले हैं, और जहां तक अपरेल के पहले हफदे में पहला गाना शूट होगा, तो उसकी जल्दी देखने को मिलेगी, कि इतना ही नहीं, बलकि फिल्म का दूसरा गाना शूट होगा, जिसमें हमें दिप्पिक प्रंग गाने को लेकर जो बवाल हुआ था उसे ध्यान में रखते हुए इटली कमार बहुती सावधानी से गाने को शूट करना चाहते हैं देखते हैं कि इटली और शारुक का डूओ क्या कमाल करता है अगर रिलीस की बात की जाए तो ये फिल्म 2 जून 2023 को रिलीस होगी तो आप इस फिल्म के लिए कितने एकसाइड़ है बताइए हमें कॉमेंट सेक्षन में साथ ही वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा आज के लिए बस इतना ही मैट रगती मिलूँगी आपसे नेक्स वीडियो में सेप रहिए मसको आते रहिए वाबार नाटो सेना उसे ढून रही थी तबी सेना को ये इनफॉर्मेशन मिली कि 25 से 30 गाडियों का एक काफिला उस गाओं की तरफ देखा गया है सेना हेलिकॉप्टर से बंबारी करने लगी आदी से जादा गाणियां बंबारी में उड़ गई और जितने बच्चे लोग थे वो गाओं की गलियों में तरबतर भागने लगे विद्रोहियों ने एक छोटे से पाइप में छुपे गदाफी को बाहर आने की नसीहत दी उसे कहा गया कि सेना उस पर हमला नहीं करेगी अगर वो सरेंडर कर देगा जैसे ही गदाफी बाहर आया उसके दोनों पैरों पर विद्रोहियों ने गोली मार दी विद्रोहियों का गुस्ता बढ़ चुका था और सेना भी दूर थी ऐसे में जब तक सेना वहां पहुँच पाई तब तक विद्रोहियों ने गदाफी को उसी की सोने की पिस्टॉल से गोली मार दी। ऐसे ही एक्शन पैक्ड होने वाली है शारुख खान स्टारर जवान। आपका इस बार में क्या कहना है और अब जाते जाते आपके लिए फादे की बात अगर आप भी सिनमा की दुनिया से जुणना चाते हैं और काम करना चाते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिये हुए इस जॉब लिंक पर की करिये और इस उप्रचुनिटी का भरपूर पाइदा उठाईए और इस वीडियो को कर दीजे लाइक और शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना पिलकुल ना भूलियों और मुझे यानि शूती को दीजे तब तक के लिए जाठा गया था अब अपकमिंग फिल्म का एक नया पोस्टर सोशल मीडिया पर लीग हो गया है इसमें शारुख खान के लंबे बाल नजर आ रहे हैं चेहरे पर बैंडिज के साथ मिस्ट्री लुक बरकरार रखा गया है और हाथ में नाइफ है जिसके अंदर सरक का एक अलग चेहरा है इसमें फिल एंटी हीरो फिल्म डाक मैन के समान ही लग रहा है दोस्तों यर नाइंटीन नाइंटी की सूपर हीरो फिल्म में लियाम नीसन ने टाइटैनिक एंटी हीरो की भूमे का निभाई थी जिसे जिन्दा जलाने के बाद मृत के लिए छोड़ दिया गया था उसने अपनी वीकृ उसे तवचा को छिपाने के लिए खुद को पटियों में लपेट लिया और उन लोगों से बदला लेने के लिए लोट आया जिन्हों ने उसे मारने की कोशिश की थी बैंडेट लुक और फिल्म जवान के पोस्टर के गहन विशह ने काई फान्स को तुलना करने के लिए फ कहना है और आप फिल्म के लिए कितने एक्साइटेड है कोमें सेक्शन में अपनी रायल खान अपने डबल रोल में इंटेंस चे सीक्विंस के साथ जवान की शूटिंग खत्म करेंगे और अब इस फिल्म को लेकर लेटिस्ट अपडेट ये है कि फिल्म की लीडिंग लेड नैंतारा का जवान के लिए मुंबई शिड्यूल काफी अच्छा रहा उन्होंने इस शिड्यूल में शारुक के साथ कुछ मतुकून द्रिश्यों को शूट किया है जबकि कुछ की शूटिंग राजस्थान में ही जाएगी हलाकि मेकर्स ने अभी इसके लिए डेट्स लॉ मिकाओं में नजर आएंगे वही नेगिटिव रोल में विज़े से तुपती नजर आएंगे फिल्म का संगीत लोगप्रिय दक्षन संगीत निर्देशक अनिरुद्ध रवी चन्नर में तयार किया है शारुखान की कंपनी रेट चिलीज एंटर्टेइन्मेंट द्वारा न इस वाले वीडियो को कर दीजे लाइक और शेयर और चैनल को सब्स्ट्राइब करना बिल्कू लब भूलिए और फिलाल के लिए बढ़ चुके हैं तरसल जवान परनुका पोस्टर अभी वारल हो रहा है जिसे खुद फैंस ने बड़ी महनत से बनाया है अपने केंखान के लिए जी हाँ शारूख खान के कॉलकाता फैन क्लब ने उनका ये पोस्टर वारल कर दिया है इसमें शारूख खान ब्लाक कलर के अटायर में हाथ में मशिन गन पकड़े हुए नजर आ रहे हैं इसे के साथ उनके मूं में जलती सिगरेट भी नजर आ रही है शारूख का ये केंखान जरूर खुश होंगे कॉलकाता वाले शारूख का अक्शन अवतार देखने के लिए बेसबरी से इंतिजार कर रहे हैं पर उन्हें 2 जून 2023 तक रुखना पड़ेगा जब फिल्म रिलीज होगी वैसे शारूख के साथ फिल्म में नयांतारा नजर आने वाली है उसमें फैंस उन्हें सवाल पूसते हैं उसमें शारूख इस पोश्टर को लेकर भी बात कर सकते हैं और उन्हें ठाइंक्यू भी कह सकते हैं देखते हैं कि अब शारूख खान इस पोश्टर पर क्या कहते हैं तो दोस्तों आप इस परम के लिए कितने एक्साइटेड है बत था जिसमें पटियों में अपना चेहरा लपेटे हुए शारुक को देखकर समझ नहीं आ रहा था कि उनका किरदार किस तरका होगा पर इस सवाल का थोड़ा सा जवाब देते हुए बेकर्स ने खुलासा किया है कि शारुक खान फिल्म में डबल रूल निमाएंगे और उनके एक कैरेक्टर का नाम होगा राजवर्धन ठाकुर पर दूसरे कैरेक्टर का नाम अभी तक नहीं बताये गया है पर कुछ गौर किया आपने शारुक और राज इनका कुछ न कुछ पिछले जनम का कनेक्शन है तभी तो यहां पर भी उनके नाम में राज मौजूद है और इस नाम के कैरेक्टर कितने फेमस हो चुके हैं ये तो हम जानते ही हैं उसमें दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे महबते दीवाना चलते चलते राजू बन गया जेंटलमेन रोहिच शेटी के दिलवाले हे बेबी बादशा और रब ने बना दी जोड़ी ऐसी नौ फिल्म होगा उसी के साथ-साथ-साथ- locks साणया-स नियम्तार और फिल्म के विलन विजह से तू. भी नजधर आने वाले हैं। इस फिल्म के लिए जिए भी पैन इंडिया उस. क्या ब्त.וסात वो HERE. दिपिका पादुकोड और शारुखा ने यश्राज फिल्म्स की एक्शन एंटर्टीनर पठान के टैटल ट्रैक जुमे जो पठान में एक साथ रखते हुए दुनिया में तूफान ला दिया अब ये जोड़ी एटली के जवान के लिए एक और मैसी नमबर के लिए फिर से मिल रही है जहाँ दिपिका पादुकोड एक क्यामे हो लेकिन महतपून भूमिका में दिखाई देने के लिए तैयार है एटली 20 अप्रेल तक अपनी बहुत प्रतिक्षित मसाला फिल्म की पाँच अप्रेल तक पूरी हो जाएगी केवल दो गानों की शूटिंग अभी बाकी है जहाँ एक तरफ शारुक खान और नैंतारा के साथ शूट किया जाने वाला एक रोमैंटिक नमबर है वही दूसरा देपिका और शारुक की मौजूदगी वाला एक ट्रैक है देपिक पादुकोन के बदले अवतार ने इंटरनेट तोड़ दिया था जवान फिल्म का मैसी दमाकेदार नंबर इस साल उनका तीसरा गुरूवी गाना होगा और फैन्स पहले से ही उनकी केमेस्ट्री को फिर से देखने के लिए बहुत ज्यादा उत्सुख है फिल्म का संगीत अ और अन्य डीटेल्स गुपत रखे गए हैं शारुक खान पहले 7 अप्रेल को नैंधारा के साथ रोमैंटिक ट्रैक शूट करेंगे फिर दीपिका पादुकोन के साथ गाने की शूटिंग करेंगे कथित तोर पर दीपिका पादुकोन फिल्म में शारुक खान की पत्नी की भूमिका निभाती है जिसे मार दिया जाता है और अभिनेता अपनी पत्नी की मौत का बदला लेने के लिए एक मिशन पर निकल जाता है शारुक खान फिल्म में दोहरी भूमिका निभा रहे हैं जहां उन्होंने पिता और पुत्र की भूमिका निभाई है फिल्म ओम शांती ओम, चैन्नेई एक्स्प्रेस, हैपी निउयर और पठान के बाद शारुक खान और दिपिका पादुकोण की साथ में ये पाचवे फिल्म होगी व्यूज की बात करें तो पठान फिल्म के बेशरम रंग ने ये श्राज फिल्म के आधिकारिक यूट्यूब चैनल पर 391 मिलियन से अधिक व्यूज बटो रहे हैं जबकि जुमे जो पठान ने 422 मिलियन व्यूज हासल किये हैं जवान शारुक खान नेंतारा और विजय सेतु पती के साथ दीपिका पादुकोण एक विशेश भूमिका में है 2 जून 2030 को स्क्रीन पर हिट होने के लिए पूरी तरह से तयार है आप फिल्म के लिए कितने एक्साइटेड है में फड़ा फ़र्स बताईए कॉमेंट सेक्शन में और जाते जाते इस वाले वीडियो को कर दीजे लाइक और शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल न भूले और मुझे यानिशूती को दीजे जाज़त नमसकार उनमें देजभक्ती कूट-कूट कर भरी थी जब वो गाम लौते थे तो वहां के बच्चों के साथ वो बाते करते खेलते उन्हें भारती सेना के बारे में कहानिया सुनाते वहां से लौटने के बाद उनकी पोस्टिंग होई सियाचन ग्लेशर में यह वही ग्लेशर है जहां टमपरेचर माइनस में जाता है ऐसी कपकपाती थंड की शरीर को पिगला दे वहां से को चंदीगड में गए जहां उन्होंने ट्रेनिंग नी और फिर वो निकले अपने नय सफर पर सियाचन ग्लेशर चड़ने से पहले मनोहर पार्टिल ने अपने परिवार को कॉल किया और कहा कि आज वो ग्लेशर चड़ने वाले है फिर कुछ दिन बीट गये उनका फिर से कॉल आया और उन्होंने कहा कि वो बहुत खुश है क्योंकि वो पोस्ट के बड़े करीब है और उतनी उचाई पर पहुचने के बाद नेटवर्क ना मिले इसलिए वो आज ही सब बात करने भले हैं कुछ दिन और बीट गये पर उनका कॉल नहीं आया फिर 16 जुलाई को शाम 8 वजे उनके यूनिट से उनके परिवार को कॉल किया गया कि मनोहर पार्टिल को इंजूरी हो और उन्हें अस्पताल में एडमिट किया गया है फिर कुछ दिन बीद गया फिर से उनकी यूनिट का कॉल गया और कहा गया कि उनकी हालत बड़ी माजुक है और उन्हें दिल्ली के एक हॉस्पिटल में एडमिट किया गया है उनका परिवार रोने लगा आर्मी द्वारा उ पर उसे कोई भी दो लुग दिल्ली जा सकते हैं। दिल्ली पोहचने के बाद उन्हें पता चबा कि मनोहर पाटिल की ब्रेन सर्जनी हुई है और वो भी बेहोश है। 20 दिन बीद गए और मनोहर पाटिल को खोश नहीं आया। उसके अगले दिन बाद उन्हें एक खोश आया। उनकी हलक बड़ी नाज़ुख थी। वो कुछ कहनी पा रहे थे, ना हिल पा रहे थे, ना डूल पा रहे थे। उनका परिवार सिर्थ भावान को प्राथना कर रहा था। फिर उसके अगले दिन, मनोहर पाटिल की शरीप सुकडने लगी और उनकी सासे बहुत तेज होने लगी। और देखते ही देखते, मनोहर पाटिल ने इस देश को छोड़ दिया। तो ऐसी ही एक वीर जवान की स्टोरी हो सकती है हमारी शारुखान स्टारट जवान। जाते जाते आपके लिए गुट नीज हैं अगर आप भी सिनिमा की दुनिया से जुटना चाहते हैं और हमारे साथ काम करना चाहते हैं कब शुरू होगी शारुखान और नयंतारा के गाने की शूटिंग या दिपिका पादुकोन देंगी शारुख और नयंतारा का साथ दोस्तो साउथ फिल्म मेकर इटली कुमार और हमारे शारुखान अपनी फिल्म जवान के लिए जीत तोड महनत कर रहे हैं ये फिल्म 2023 की मोस्त अबिटिट फिल्मों में शामिल है इस हाई बजट फिल्म में शारुख के साथ नयंतारा विजैसे तुपती जैसे माहिर आप्टर्स भी नज़र आएंगे अब इस फिल्म को लेकर ये बताया जा रहा है कि फिल्म का पहला गाना शूट होने वाला है इस गाने को कंपोज करेंगे पेमस कंपोजर अनिरुद अप्रेल के पहले हफ़ते में गाने की शूटिंग होगी वो भी मुंबई में वैसे फिल्म के लिए अप्रेल महिना बहु को इंट्रोवर्सी ना हो वैसे पठान के बाद शारुख खान जवान में इतने बीजी हो गया है कि अब उनकी एक धलक देखने के लिए उनके फैन्स तरस रहे हैं वैसे हम जल्दी शारुख खान को पन के जवदस गानों में देखने वाले हैं और जहां तक अपरेल के पहले ह दुकोन इस फिल्म में क्यामियो करते हुए नजर आने वाली है कहा जाता है कि ये गाना 15 अपरेल तक रिकॉर्ड हो सकता है वैसे बेशरम रंग गाने को लेकर जो पवाल हुआ था उसे ध्यान में रखते हुए इटली कुमार बहुती सावधानी से गाने को शूट करना चा वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा आज के लिए बस इतना ही मैप रगती मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में सेफ रहिए मसको आते रहिए वावार नाटो सेना उसे ढून रही थी तबी सेना को ये इनफॉरमेशन मिली कि 25 से 30 गाडियों का एक काफिला उस गाओं की तरफ देखा गया है सेना हेलिकॉप्टर से बंबारी करने लगी आदी से ज्यादा गाडियां बंबारी में उड़ गई और जितने बच्चे लोग थे वो गाओं की गलियों में तरबतर भागने लगे विड्रोहियों ने एक छोटे से पाइप में छुपे गदाफी को बाहर आने की नसीहत दी उसे कहा गया कि सेना उस पर हमला नहीं करेगी अगर वो सरेंडर कर देगा जैसे ही गदाफी बाहर आया उसके दोनों पैरो पर विद्रोहियों ने गोली मार दी विद्रोहियों का गुस्ता बढ़ चुका कोमेंट सेक्शन में हमें जरूर बताइए और अब जाते जाते हैं आपके लिए फाइदे की बात अगर आप भी सिनमा की दुनिया से जुणना चाते हैं और काम करना चाते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिये हुए इस जॉब लिंक पर किक करिए और इस ऑपरचु बैंडिच के साथ मिस्ट्री लुक बरकरार रखा गया है और हाथ में नाइफ है जिसके अंदर एसार के का एक अलग चेहरा है इसमें फिल्म के लिए उमीदों को और भी बढ़ा दिया है जबकि कई प्रशन शक्ती इजर में उनके बैंडिच और चोटे लुक से शॉक्ड ह हैं तो यहां जवान का लुक 1990 के लोगफ्रे हॉलिवड एंटी हीरो फिल्म डाक मैन के समान ही लग रहा है दोस्तों यहर 1990 की सूपर हीरो फिल्म में लियाम नीसन ने टायटैनिक एंटी हीरो की भूमे का निभाई थी जिसे जिन्दा जलाने के बाद मृत के लिए छोड़ लिया गया था उसने अपनी विक्रित वचा को छिपाने के लिए खुद को पटियों में लपेट लिया और उन लोगों से बदला लेने के लिए लोट आया जिन्हों ने उसे मारने की कोशिश की थी बैंड़िड लुक और फिल्म जवान के पोस्टर के गहन विशह ने काई को तुलना करने के लिए फेरित किया है कुछ लोग कह रहे हैं कि शारुख खान ने जवान लुक की नकल की एक यूजर ने लिखा शारुख जी 1990 की डार्क मैन हॉलिवूड फिल्म नहीं देखी क्या दोस्तों आप बताईए कि आपका इस बार में क्या कहना है और आप फिल् को लेकर लेटिस्ट अपडेट यह है कि फिल्म की लीडिंग लेडि नैंतारा ने भी एक हफते के मुंबई शड्यूल को पूरा कर लिया है नैंतारा ने जवान का नौ दिन का लंबा शड्यूल पूरा कर लिया है और अब वह आठ मार्श को चन्नई वापस चली गई नैंत पूरा का जवान के लिए मुंबई शड्यूल काफी अच्छा रहा उन्होंने इस शड्यूल में शारुक के साथ कुछ मतपून द्रिश्यों को शूट किया है जबकि कुछ की शूटिंग राजस्थान में ही जाएगी हलाकि मेकर्स ने अभी इसके लिए डेट्स लॉक नही आएंगे वही नेगेटिव रोल में विजय से तूपती नजर आएंगे फिल्म का संगीत लोगप्रिय दक्षन संगीत निर्देशक अनिरुद्ध रवी चन्नर ने तयार किया है शारुखान की कंपनी रेट चिलीज एंटर्टेइन्मेंट द्वारा निर्मे जवान दो आते इस वाले वीडियो को कर दीजे लाइक और शेयर और चैनल को सब्स्ट्राइब करना बिल्कुल भूलिए और फिलाल के लिए बढ़ चुके हैं तरसल जवान परम का पोस्टर अभी वारल हो रहा है जिसे खुद फैंस ने बड़ी महनत से बनाया है अपने केंखान के ल ज़रा रही है शारुक का ये स्वाग सबको दीवाना बना रहा है और इस पैन मेट पोस्टर पर नेटिजन्स काफी अच्छे कॉमेंट्स ही कर रहे हैं दोस्तों सब ने यही कहा है कि कॉलकाता वालों ने केंखान पर अपना जो प्यार बरसाया है उसे देखकर केंखान जर में नए अंतारा नजर आने वाली है विजय सेतु पती विलन बने हैं और संजु बाबा और डिमपल गर्ल्स दिपिका का क्यामियो होने वाला है मतलब ये एक मर्टी स्टारल फिल्म है वैसे जब शारुक क्विटर पर अपना हैस्टेक आस्सर के नाम का सेग्मेंट करेंग तो दोस्तों आप इस फर्म के लिए कितने एक्साइडेड है बताईए हमें कॉमेंट सेक्षन में ताती वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा आज के लिए बस इतना ही मैं प्रगती मिलूंगी आपसे नेक्स वीडियो प्राउट फील हो ऐसा काम कर चुके हैं वहाँ पर उनसे जुड़ी हर एक छूटी खबर important है वैसे जवान का जो पोस्टर था जिसमें पटियों में अपना चेहरा लपेटे हुए शारुक को देखकर समझ नहीं आ रहा था कि उनका किरदार किस तरका होगा पर इस सवाल का थोड़ा सा जवाब देते हुए बेकर्स ने खुलासा किया है कि शारुक खान फिल्म में डबल रूल निभाएंगे और उनके एक कैरेक्टर का नाम होगा राजवर्धन ठाकुर पर दूसरे कैरेक्टर का नाम अभी तक नहीं बताये गया है पर कुछ गौर किया आपने शा हम जानते ही हैं उसमें दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे महबते दीवाना चलते चलते राजू बन गया जेंटलमेन रोहिट शेटी की दिलवाले है बेबी बादशा और रब ने बना दी जोड़ी ऐसी नौ फिल्म में शामिल है जिसमें राज का इकॉनिक कैरेक्टर अन्या मनोत्रा और फिल्म के विलन विजय से तुफती भी नजर आने वाले हैं साउथ फिल्मेकर एटलिक कुमार फिल्म के लिए जी तोड महनत कर रहे हैं क्योंकि ये एक पैन इंडिया फिल्म है तो तो एकते हैं कि 2023 में ये जवान क्या धमाका करता है साथी जाते जाते आप बताईए अपनी राए हमें कॉमेंट सेक्शन में और वीडियो को कर दीजे लाइक और शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल ना भूले और मुझे यानि शूदी को दीजे जा दीपिका पादुकोड और शारुखा ने ये श्राज फिल्म की एक्शन एंटर पठान के टैटल ट्रैक जुमे जो पठान में एक साथ रखते हुए दुनिया में तूफान ला दिया अब ये जोड़ी एटली के जवान के लिए एक और मैसी नम्मर के लिए फिर से मिल रही है जहां देपिका पादुकोड एक क्याहमे हो लेकिन महतुपून भूमिका में दिखाई देने के लिए तैयार है एटली 20 अप्रेल तक अपनी बहुत प्रतिक्षित मसाला फिल्म की शूटिंग पूरी कर लेंगे फिल्म की शूटिंग 5 अप्रेल तक पूरी हो जाएगी केवल दो गानों की शूटिंग अभी बाकी है जहां एक तरफ शारुक खान और न फिल्म का दूसरा मैसी ट्रैक बेशर्म रंग था जहां दिपिका पादुकोन के बदले अवतार ने इंटरनेट तोड़ दिया था जवान फिल्म का मैसी धमाकेदार नंबर इस साल उनका तीसरा गुरूवी गाना होगा और फैन्स पहले से ही उनकी केमेस्ट्री को फिर से के लिए बहुत ज्यादा उत्सुक है फिल्म का संगीत अनिरुद्ध रवीचंदर द्वारा दिया गया है और अन्ने डीटेल्स गुपत रखे गए है शारुक खान पहले साथ अप्रेल को नेंधारा के साथ रोमेंटिक ट्रैक शूट करेंगे फिर दीपिका पादुकोन के शारुक खान की पत्नी की भूमिका निभाती है जिसे मार दिया जाता है और अभिनेता अपनी पत्नी की मौत का बदला लेने के लिए एक मिशन पर निकल जाता है शारुक खान फिल्म में दोहरी भूमिका निभा रहे है जहां उन्होंने पिता और पुत्र की भूमिका कौन है ये राजबी रशर क्यों फिल्म एक्सपर्स ने तानाव VFX पर निशाना किस तरह खांस का हेर स्टाइल होता है फेमस दोस्तों राजबी रशर ये वो शक्स है चुन्हों फिल्म पठान के असिस्टेंट ड्रेक्टर के तोर पर काम किया है इन्होंने जवान का प्रीव पर फिर भी अभी से ओडियंस ने जवान को तो सर पड़ ले लिया है अब उनकी तारीफ तो सही है पर 700 करोड का बजट इस बात को अगर हम थोड़ा सा हाइलाइट करें ना तो हमें याद आएगी फिल्म आदी पुरुष जिसका बजट भी 700 करोड रुपे था और VFX पर तो पैसे बाहए गए थे तो उसी को तारा मारते हुए राजवीर ने यह कहा है यानि की राजवीर ने एक तीर से दो निशाने लगाए है मतलब कि एक तरफ तारीफ करके तो एक तरफ तारा मार दिया वैसे पर्म जबान में शारुक खान ने अपना जो गंजा लुक दिखाया है उसे देखने के बाद फैन्स क्रीजी हो रहे हैं और उपर से उनके माथे पर उन्होंने टाटू भी मनवाया है अब देखा जाए तो शारुक का ये हैरस्टाइल मशूर हो चुका है और लगता है कि अब सालोन में भी भी लगने वाली है अरे सालोन की क्या जर्वत है ये हैरस्टाइल तो घर पर भी हो सकता है इतना ही नहीं बलकि थीटर्स में कुछ फैन्स यही गंजा लूक करके जाएंगे और फिल्म देखेंगे क्योंकि ऐसा हुआ था आमिर खान के फिल्म गजनी के साथ देखा जाए तो ये जो खांस है ना उनकी फिल्मों के साथ साथ उनका हैरस्टाइल बिना काफी फेमस हो जाता है अब आमिर खान का गजनी कर तो फेमस हुआ ही था तो वही सल्मान खान का तेरे नाम वाला हैरस्टाइल भी पीछे नहीं था जिसे देखो वो तेरे नाम हैरस्टाइल करके सलमान को कॉपी करने की कोशिश कर रहा था ऐसी हालत में शारुक खान पीछे कैसे रह सकते थे भला जरूर ये स्टाइल फॉलो किया जाएगा और जो लोग गंजे है ना उन्हें तो मज़ा आ रहा होगा ये कहते वे कि देखो और शारुक खान ने हमारा हेस्टाइल कॉपी किया है मतलब अपने गंजे पन को जुपाने के लिए अच्छा नुस्का अपनाया जाएगा फिल्म एक्सपर्ट जिम्मी और केनी का कहना है कि शारुक खान ने प्रीवियो में बहुत सर्प्राइजेस को रिवील कर दिया है जो नहीं करना चाहिए था मसाला से भरपूर है ये फिल्म फिर भी हर एक मसाले को पहले ही रिवील करने की जरुवत नहीं थी पर फिर भी शारुक खान अपना कमाल दिखाने में काम्मयाब हो चुके हैं इतना ही नहीं बलकि शारुक खान की कंजेलुक को देख कर भी उन्होंने तारीफ की और फिल्म पहरे दिन अच्छी खासी कमाई करेगी ऐसा भी उनका कहना है पर उनका ये कहना है कि वीफेक्स थोड़े जादा है मतलब इतने वीफेक्स की नहीं थी फिर भी जब तक वो फिल्म पूरी नहीं देखते तब तक कुछ भी कहा नहीं जा सकता उनकी इन बातों पर कमेंट करते वे फैंस ने ये कहा है कि ये एक्सपर्ट्स शारुक खान को पसंद नहीं करते हैं पर फिर भी उन्होंने अगर तारीफ की है तो इसका मतलब फिर्म जरूर ब्लॉकबस्टर साबित होगी फलहाल दोस्तों आप हमें ये बताइए कि आप इस फिर्म के लिए कितने एक्साइटेड है साथी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शर करना मत भूलिएगा बाबाई आउट ओप कंट्रोल फाइडिंग की बट वी नेड मूर वी नेड जवान सिनिमार्टिक इनुवर्स जो बनने के 90 परसें चांसेड है क्योंकि एटली भाई ने खुद कहा है कि उन्हें अच्छी स्क्रिप्ट मिली तो वो इस फिल्म का पार्ट टू जरूर बनाएंगे और इसलिए उन्होंने इस फिल्म की एंडिंग को रखा है उपन अब पार्ट टू बंदा है तो उसमें कौन से किरदार आएंगे इस पर बात की जाए तो दे आर वाइड पॉसबल क्यारक्टर जिन्हें किया जाएगा एक्स्प्लोर तो उस तो सबसे पहले आपके इस साल के सबसे बड़े बैडास विलन काली की बात की जाया जिसका किरदार काफी बूच्वल था और जैसे Game of Thrones में जौपरी के मरने पर लोग खुश हुए थे या पर Lion King में Scar के मरने पर लोग खुश हुए थे उसी तरह की खुशी काली के मरने पर भी मिली थी क्यूंकि जब काली ने पन में कई limits Cross कर दी थी और विजे सितुपती नेवर डिसपॉइंट इतना अच्छा बलन के किरदार प्ले किया ना कि हमें क्लासिकल बलन मोकैंबू की याद दला दी अम्रेश पुडिसर विल भी वेरी हाप बे इन हैवन आप्टर दस बैक टुद पॉइंट काली मर चुका है इसलिए अब वो आपस नहीं आने वाला है और उसी तरह से दिपिका पादुकों की किरदार की भी डेथ हो चुकी है इसलिए वो भी सैडली पाट्टू का हिसा नहीं होंगी लेकिन जबार में जब जब वो आई तब तब ध्यान उनी पर रहा उसके बाद आजाद की टीम में शामल वो छे लड़किया जिन में से प्रिया मनी की किरदार की तो देथ हो चुकी है लेकिन अभी भी बाकी है पांच लड़किया और फिर्म के एंड में वो भी आजाद दर्मदा याने की नयंतारा और विक्रम डाठोर के साथ किसी आई लाइन पजल मार रही थी आजाद की ये टीम हमें मनी इस्ट की याद दिलाती है और ये टीम यही पर नहीं रुखने वाली और आजाद के साथ मिलकर स्विस बैंक में जिन लूटेरो के पैसे हैं उन्हीं लूटने वाली है क्योंकि आजाद की एंड वाली स्पीच और शारुक के आस्क एसार की दोलों में ही स्विस बैंक मेंशन है दोस्तों इसलिए आजाद और उसकी इन पावर पर्फ गर्ल्स जबान्टू में अपने अगले मिशन पर जाती कोई नज़र आएंगी और अब उनकी टीम में नयमतारा का किर्दार भी हो चुका है शामिल क्योंकि इन सभी ने काम अच्छा किया लेकिन गयर कामिल तरके से किया तो उनकी और आजाद की नौफी तो गई और अब ये कॉमन लोग अनकॉमन चीज़े करने वाले हैं उसके बाद है संजेदत का किर्दार जो था मास्टर माइंड पहले हमें लगा कि वो आजाद के खिलाफ है लेकिन ये बंदा तो पहले से ही आजाद की मदद कर रहा था और आगे भी करता रहेगा इसलिए जबान टू में संजु बाबा की जखा तो पक्की है लेकिन मानना पड़ेगा बॉस संजेदत इसबक टॉलिवुड और बॉलिवुड दोनों ही इंडस्ट्रीज में थानौस की इंप्रिनिटी रिंग्स की तरह पर्म कलेक्ट कर रहे हैं क्योंकि बंदे के पास कुल मिलाकर साथ अपकमिंग फिल्में हैं विद बिग आक्टर और आपको या पस कलेक्ट्शन दोनों में ही चार चान लगें आजाद वाला किर्दार अकेले इस पर्म का भार नहीं संभाल पाता हूं अगर विक्रम राठों का किर्दार नहीं होदा तो पर में इतनी सूपर डूपर हट भी नहीं होती और ये बंदा तो अपनी पूरी स्पिन-ओफ फि क्योंकि हमारी तरह उन्हें भी एक किर्दार काफी पसंद है और उन्हें ऐसे डेडली पापा वाले किर्दारों पर फिल्म बनाना भी बहुत पसंद है लेकिन अगर स्पिन-ओफ नहीं सीक्वल बनती है पर भी विक्रम राठोर तो होगा ही क्योंकि हिस स्टिल अलाइव औ जैसे साल आएव पास्टापी और यह की यह शील थी डालाव वालाइव वापस लॉट कर आया जिसकी past five में हमें सिर्फ एक जलग दिखाई दी थी जैसे इस mystery Russian man की दिखी जबान में सोज करदार को explore किगाने के पूरे chances है और अब आते हैं last but not the list actor पर जो थे थलापती विजय जिनका इंतलजार हम end scene तक करते रहे कि अब आएंगे अब आएंगे और अब आएंगे पर ऐसा कुछ हुआ नहीं वो नहीं आए क्योंकि अब वो जवान 2 में आएंगे और सिर्फ क्यामियों में नहीं एक अच्छे खासे रोल के साथ आएंगे क्योंकि विजय एटली के पेवरेट डाक्टर है जैसे कि एसार की और वो अपने दोनों ही पेवरेट के साथ एक पूर 75 करोर की ओपनिंग का बड़ा रिकॉर्ड बना चुकी है फिल्म बॉक्स ऑफिस पर दमदार प्रेशन कर रही है साथे फिल्म के सीक्वल को लेकर भी काफी बस बना हुआ है एटली ने जब से ये कहा है कि फिल्म से विक्रम राठोर के कैरेक्टर का स्पिन ओफ जवान 2 में बनेगा तब से ही फिल्म को लेकर हाइप बढ़ गई है अब बात करते हैं इसके दमदार सीन्स और डायलोग से बरी ये फिल्म के शूटिंग लोकेशन की क्योंकि इसमें खास बात है जहां आजकल हर दूसरी फिल्म यूरोप और अमेरिका जैसी बड़ी लोकेशन पर शू ना उगल रही है जवान फिल्म में फेमस मेट्रो का सीन महरास्टर के शानदार शहर पूरे में शूट किया गया था इतना ही नहीं पूरी फिल्म महरास्टर के साथ राजस्थान की कुछ लोकेशन पर शूट की गई है अम आपको बताते हैं जवान फिल्म की छे ऐसी सूरती पर यकीन नहीं होगा परदे पर दिख रहे ये धासू लोकेशन भारत के कई जगों के हैं आईए चानते हैं कहां कहां शूट हुई है जवान चैन्नाई तीन हजार परिवारों के सामने हुई थी जवान की शूटिंग शारुख खान ने अपनी फिल्म जवान का करि शूटिंग के समय तमिल के 3000 से ज़ादा परिवार भी सेट पर पहुँचे थे शारुख वहा करिम 150 दिनों तक रहे और अपनी फिल्म की शूटिंग करते रहे फिल्म रिलीस से पहले प्रमोशन के लिए यहां पहुचे शारुख खान लोगों को उनकी महमान नवाजी को ले अप्स भी खो दिये वहीं ज़वान फिल्म का एक बड़ा हिस्सा महारास्ट में शूट हुआ है इनमें से मुंबई में भी फिल्म की कई दिनों तक शूटिंग हुई है चलिया गाने की शूटिंग मुंबई के बैंडरा बोरी सी लिंक्ट पर हुई है इसके साथ ये फिल् अगर मेट्रो स्टेशन पर भी फिल्म के कुछ सीन शूट किये गए है। इसके अलावा पुड़े हाइवे, सुखवानी कॉम्पलेक्स, बलब नगर जैसी कुछ लोकेशन भी जवान फिल्म में नजर आई है। उसके बाद जवान फिल्म के टीजर और ट्रेलर में शारुक खान मेट्रो में डांस करते हुए नजर आए थे। इस सीन ने काफी लोगों को फिल्म देखने के लिए प्रभावित किया है। मेट्रो में बेताशा अंदाज में नाचते हुए शारुकान का ये सीन पुने की मेट्रो स्टेशन का है। संत्तुकरा मेट्रो स्टेशन में पहली बार किसी हिंदे फिल्म की शूटिंग की गई थी। वही महरास्ट के शहर औरंगाबाद में भी इसी साल जनवरी में जवान शूट की गई थी। फिल्म के 10 मिनट का एक्शन सीन औरंगाबाद के DMIC इलाके में शूट किया गया था। यहाँ फिल्म की शूटिंग के दौरान करे 25 जीपों को जलाया गया था। फिल्म के दमदार एक्शन सीन्स में औरंगाबाद की लोकेशन भी नज़र आ रही है। जवान फिल्म की लंबे समय तक शूटिंग चेन्नई में चलती रही। इसके बाद महरास्टर के कई शहरों में फिल्म के सीन शूट किये गये थे। बाद में फिल्म का रैप अप राजस्थान में शूट किया गया था। फिल्म के कहानी के आखरी दस मिनट के सीन्स राजस्थान में फिल्म आए गये थे। अब जवान में देश के कोने कोने की धर्ती देश। दोस्तों शारुखान की जवान इस वक्त दसवे आसमान को छू रही है और पैंस के सिर से अभी भी जवान फीबर उत्रा नहीं है और इस वक्त पर्मी दुनिया में जवान 2 की बात हर जगह पहली हुई है और जब सिर्फ फर्म डारक्टर एटली ने ये कहा है कि जवान 2 आ सकती है और अगर उन्हें एक अच्छे स्क्रिप मिली तो वो ज़रूर पार्ट 2 बनाएंगे और पर जब उन्होंने शारुखान के विक्रम राठोर वाले किर्दार पर स्पिन ओफ की बात की तब से खबरों का माहल करम हो गया और पैंस की एक्साइटमेंट और भी पड़ गई लेकिन सर्फ जबान के विक्रम राठोरी नहीं बलकि हमारी फर्म इंडर्स्टरी के ऐसे चार और किर्दार है जो अपना खुद का स्पिन ओफ डिजर्ब करते हैं अगर आपको याद हो तो अक्षी कुमार की बेबी फिर्म ने काफी अच्छा परफॉर्म किया था और इस फिर्म की स्पिन ओफ फिर्म आई नाम शबाना और ये फिर्म भी हिट साबत हुई और इस फिर्म ने वाइरल किया स्पिन ओफ मुवीज के लिए एक कंसेप्ट विक्रम राठोर यानि की डैडी शारुख खान को फैंस का काफी सपोर्ट और फ्यार मिला है और फैंस तो उनके लुक्स और आक्शन देखकर मानो बागरली हो गए और साथ ही इस किर्दार को दिपिका बादुकोन के साथ पेर किया गया था और इन दोनों की एक बैक स्टोरी भी थी और अगर जैसा एकली ने कहा कि उन्हें स्ट्रॉंग फादर क्यरक्टर दिखाना काफी पसंद है और विक्रम राठोर के किर्दार पर स्पिन ओफ बन सकती है तो पॉसिबल है कि जवान्टू का मेन हीरो विक्रम राठोर यानि कि डैदी शारूख खान हो और हीरोईन दिपिका का किर्दार एक बार फिर से दिखाई दे यानि एक बार फर्स्ते शारुक और दतका सिल्वर स्क्रीम पर अपना जादू चलाने के लिए लिए उसके बार शारुखान का ही ब्रह्मात्रव किर्दार मोहन भारगव यानि की हनुमान अस्त्र आयान मुखर जी की इस साइन्स फाइफर में शारुखाय ने छूटा सा क्यामियों किया था और 2019 के वक्त आयान ने एक इंटर्व्यू में ऐसा भी कहा था कि शूटी के वक्त उन्होंने मोहन भारगव की किर्दार को जब एक्स्टोर किया था तब लगाता है कि इस किर्दार पर एक पूरी किर्दार बाबु राओ यह बाबु राओ का स्टाइल है जिसे हर कोई पसंद करता है और आज भी किर्दार मीम बढ़ का हिस्टा है हेरा पीरी प्रेंशाइजी राजू श्याम और बाबु भाया की कहानी को दिखारती है लेकिन पैंस बाबु भाया की एक स्टैंड अरून दिया है और यह किर्दार तेलगू पल्म विक्रम वेधा के हिंदी रिमेक से है जुसमें उनकी अपोजिट सैप अली खाल थे एक बार उत्रिक ने खुद कहा था कि उन्हें वेधा कर किर्दाल काफी पसंद है और वो सिर्फ इस किर्दार पर ही एक स्पिन ओफ फर्म भी ब नहीं जानते हैं कि मुन्ना भाई से वह कैसे मिले तो जहां मुन्ना भाई भी कंफ नहीं है तो वहीं अगर सिर्कुट की उपर एक स्पिन ओफ बना जाती है तो ओडियंस को यह ज़रूर पसंद आ सकती है तो आप इन में से कौन से किर्दार की स्पिन दोस्तों शारुखान कि जवान इस वक्त दसवे आसमान को चू रही है और पैंस के सिर से अभीवी जवान फीबर उतरा नहीं है और इस वक्त प्लमी दुनिया में जवान टू की बाथ हर जगह पहली हुए है और जब सिर्फ फर्म डारक्टर एट्ली ने ये कहा है कि जवान 2 आ सकती है और अगर उन्हें एक अच्छे स्क्रिप मिली तो वो ज़रूर पार्ट 2 बनाएंगे और पर जब उन्होंने शारुक खान के विक्रम राठों वाले किदार पर स्पिन ओफ की बाद की तब से खबरों का माहौल करम हो गया और पैंस की एक्साइटमेंट और भी पड़ गई लेकिन सर्फ जबान के विक्रम राठोरी नहीं बलकि हमारी फिर्म इंडर्स्ट्री के ऐसे चार और किदार है जो अपना खुद का स्पिन ओफ डिजब करते हैं अगर आपको याद हो तक्षी कुमार की बेबी फिर्म ने काफी अच्छा परफॉर्म किया था और इस फिर्म की स्पिन ओफ फिल्म आई नाम शबाना और ये फिल्म भी हिट साबित हुई और इस फिर्म ने वाइरल किया स्पिन ओफ मुवीज के लिए एक कंसेप्ट विग किया गया था और इस दोनों की एक बैक स्टोरी भी थी पर अगर जैसा एकली ने कहा कि उन्हें स्ट्रॉंग फादल क्यरक्टर दिखाना काफी पसंद है और विक्रम राठवर के किर्दार पर स्पिन ओफ बन सकती है तो पॉसिबल है कि जवान्टू का मेन हीरो विक्रम रा स्ट्रीम पर अपना जादू चलाने के लिए आ जाए उसके बार शारुखान का ही ब्रह्मात्रव किर्दार मोहन भारगव यानि की हनुमान अस्ट्र आयान मुखर जी के इस साइंस फाइफर में शारुखान ने छूटा सा क्यारियों किया था और दो हजार उन्निस के वक्त आयान ने एक इंटर्व्यू में ऐसा भी कहा था कि शूटिंग के वक्त उन्होंने मोहन भारगव की किर्दार को जब एक स्टोर किया था तब उन्हें लगाता है कि इस किर्दार पर एक पूरी स्टूरी बन सकती है और ये तो हम सभी जानते है कि ब्रहमास्र टू जल्दी जाने वाली है और हम एक्सपेक्ट कर सकते है कि उसमें ये किर्दार दिखाया जाए साथ इसकी बैक स्टोरी भी हो मुहन भारगव के बाद है परेश डावल का आइकॉनिक किर्दार बाबू राओ ये बाबू राओ का स्टाइल है जिसे हर को ही पसंद करता है और आज भी बढ़ का हिस्सा है हेरा पीरी फ्रैंचाइजी राजू श्याम और बाबू भया की कहानी को दिखाती है लेकिन पैंस बाबू भया की एक स्टैर्ण अरूंड पर्म के भी डिमांड कर रहे हैं जिसमें हम बाबू भया की ओरिजिन स्टोरी को जान सके उसके बाद अरत्रिक अरूंड का वेधा वाला किर्दार जिसमें उन्होंने काफी अच्छा परफॉमेंस दिया है और ये किर्दार तेलगु पर्म विकरम वेधा के हिंदी रिमेक से हैं जोसमें उनकी अपोज़ट सेप अली खान थे एक बार रुत्रिक ने खुद कहा था कि उन्हें वेधा का क पसंद है और वो सिर्फ इसकिर्दार पर ही एक स्पिन ओफ फिल्म भी बना सकते हैं अगर ऐसा होता है तो ये देखना काफी इंट्रेस्टिंग होने वाला है कि वेधा की बैक स्टोरी क्या होने वाली है उस तो ओरिजिन क्या था हम सभी काफी बग से मुन्ना भाई सीरीज इसकी रहा देख रहे हैं और उस फिल्म का एक आइक आइक क्यारक्टर है अर्शिद वार्सी का सरकेर इस किर्दार की बैक स्टोरी हम नहीं जानते हैं और ना ही जानते हैं कि मुन्ना भाई से वह कैसे मिले तो जहां मुन्ना भाई फिल्म ने पहले 15 दिनों में एक हजार कर और रुपयों की कमाई कर कमाल कर दिया है साथ सितंबर को सिनमा घरों में रिलीज हुई ये फिल्म 75 करोर की ओपनिंग का बड़ा रिकॉर्ड बना चुकी है फिल्म बॉक्स ओफिस पर दमदार प्रेशन कर रही है साथे फिल्म के सीक्वल को लेकर भी काफी बस बना हुआ ह एटली ने जब से ये कहा है कि फिल्म से विक्रम राठोर के कैरेक्टर का स्पिन ओफ जवान टू में बनेगा तब से ही फिल्म को लेकर हाइप बढ़ गई है अब बात करते हैं इसके दमदार सीन्स और डायलोग से बरी ये फिल्म के शूटिंग लोकेशन की क्योंकि ये इ लेके इन इंडिया फिल्म है अब यूरोप और अमेरिका की जगा अपने देश की ही मिती सोना उगल रही है जवान फिल्म में फेमस मेट्रो का сцен महारास्ट्र के शानदार शेहर पूर्ये में शूट किया गया था इतना ही नहीं पूरी फिल्म महारास्ट्र के साथ शारुक खान की कुछ लोकेशन्स पर शूट की गई है। शारुक खान की गई है। वहीं जवान फिल्म का एक बड़ा हिस्सा महरास्ट में शूट हुआ है। इन में से मुंबई में भी फिल्म की कई दिनों तक शूटिंग हुई है। चलिया गाने की शूटिंग मुंबई के बेंडरा बोरी सी लिंक्ट पर हुई है। इसके साथ ये फिल्म के कुछ सीन गोरे गाउं इस्ट में भी फिल्म आए गए है पुरानी मुंबई के संतुका राम नगर मेट्रो स्टेशन पर भी फिल्म के कुछ सीन शूट किये गए है इसके अलावा पुरे हाइवे, सुखवानी कॉंपलेक्स, बल्लब नगर जैसी कुछ लोकेशन भी जवान फिल्म में नजर आई है उसके बाद जवान फिल्म के टीजर और ट्रेलर में शारुकान मेट्रो में डांस करते हुए नजर आए थे इस सीन ने काफी लोगों को फिल्म देखने के लिए प्रभावित किया है मेट्रो में बीतहाशा अंदाज में नाचते हुए शारुकान का ये सीन पुने की मेट्रो स्टेशन का है संतुकारा मेंटर स्टीशन में पहली बार किसी हिंदे फिल्म की शूटिंग की गई थी वही मारास्ट के शहर औरंगाबाद में भी इसी साल जनवरी में जवान शूट की गई थी फिल्म के 10 मिनट का एक्शन सीन औरंगाबाद के DMIC इलाके में शूट किया गया था यहां फिल्म की शूटिंग के दौरान करे 25 जीपों को जलाए गया था फिल्म के दमदार एक्शन सीन्स में और अंगाबाद की लोकेशन भी नज़र आ रही है जवान फिल्म की लंबे समय तक शूटिंग चेन्ने में चलती रही इसके बाद महरास्टर के कई शहरों में फिल्म के सीन्स शूट किये गये थे बाद में फिल्म का राप अप राजस्थान में शूट किया गया था फिल्म के कहानी के आखरी 10 मिनट के सीन्स राजस्थान में फिल्म आये गये थे अब जवान में देश के कोने कोने की धर्ती दे